हेलो हेलो हेलो, आप सभी बच्चों को एमआर का बहुत बहुत नमस्कार। स्वागत है the super energetic Utthan series में। और आज हम लोग बात कर रहे हैं gravitation की। gravitation से बेटा दो या तीन सवाल पक्के आते हैं और ये छह छोटे छोटे टॉपिक है। छह छोटे छोटे टॉपिक कौन से हैं मैं बताऊं। फील्ड ऑफ ग्रेविटेशनल फोर्स हम देख लेंगे, बट इससे सवाल बहुत कम प्रोबेबिलिटी आने की आ भी सकता है, बट कम प्रोबेबिलिटी आने की, सबसे ज्यादा प्रोबेबिलिटी आने की सवाल acceleration due to gravity, gravitational potential से एक सवाल यहां पे बनता हुआ दिखता है। बहुत पक्का है कि एक सवाल इससे बनता ही बनता है। Escape velocity and orbital velocity से बेटा एक सवाल बनता है। सैटेलाइट एंड केपलर्स मोशन से एक सवाल बनता है। सर ऐसे तो तीन हो गए, हाँ तो तीन आ सकते हैं, नहीं तो दो तो पक्का से ही आएगा। तो कितना आसान बात है यार, छह टॉपिक से दो से तीन सवाल आ सकते हैं, मतलब हर टॉपिक को अच्छे से पढ़ लो। और बहुत लार्ज स्केल पे टॉपिक नहीं है, इजी है और थोड़ा थोड़ा स्पेशल केसेस और इसके फॉर्मूले पढ़ने होते हैं। तो सबसे पहले बेटा शुरू करते हैं न्यूटन्स लॉ ऑफ gravitation. तो न्यूटन साहब ने बोला था कि ग्रेविटी के फेनोमेना किसी भी दो शेप साइज के बॉडी के लिए वैलिड है। मतलब दुनिया के कोई भी बॉडी जिसके पास मास है ग्रेविटेशनल फेनोमेना शो करता है। ग्रेविटेशनल फेनोमेना शेप साइज और ऑब्जेक्ट पे डिपेंड नहीं करता है, मतलब शेप साइज पर डिपेंड नहीं करता है, वो हर तरह के शेप साइज के बीच में ग्रेविटेशनल फोर्स लगता ही लगता है। ठीक है सर, लेकिन हमने पढ़ा था पॉइंट मास और स्फेरिकल सिमेट्री। सुन चाचा, न्यूटन साहब ने बोला था ग्रेविटी का फेनोमेना हर शेप साइज के लिए वैलिड है, but Newton's law of gravitation में फोर्स निकालने का जो फॉर्मूला है वो सिर्फ और सिर्फ पॉइंट मास और स्फेरिकल मास सिमेट्री पर ही लगता है। ओ हाँ, जिसकी वैल्यू होती है G M one M two बटा आर स्क्वायर। ये ये फॉर्मूला सिर्फ valid for valid for point object, valid for point object object and spherical spherical mass symmetry, point object and spherical mass symmetry, point object और स्फेरिकल मास सिमेट्री के लिए वैलिड है ये। ये कंजर्वेटिव होता है बेटा, क्या होता है ये फोर्स जो है वो कंजर्वेटिव है, ये फोर्स बेटा सेंट्रल है, ये फोर्स बेटा लॉन्ग रेंज है। क्या है भाई साहब, लॉन्ग रेंज है। ये इनवर्स स्क्वायर लॉ को फॉलो करता है। क्यों? ये देखो inversely proportional to square, follow inverse square law, inverse square law, square law always attractive होता है। क्या होता है? ग्रेविटेशनल फोर्स ऑलवेज अट्रैक्टिव होता है, कभी भी रिपल्सिव नहीं हो सकता। मीडियम इंडिपेंडेंट होता है, ग्रेविटेशनल फोर्स मीडियम पे डिपेंड नहीं करता, इंडिपेंडेंट होता है। ये सेंट्रल होता है, सेंट्रल तो लिख दिया भाई साहब। मेडिएटेड बाय ग्रेविटॉन होता है। क्या होता है? Mediated, gravitational force mediated by क्या होता है? ग्रेविटॉन होता है। कहीं आ जाए तो याद रखना, यस ग्रेविटॉन नाम हमने सुना है, मेडिएटेड बाय ग्रेविटॉन होता है। एक्शन रिएक्शन पेयर बनाता है, एक्शन रिएक्शन पेयर बनाता है, pair action reaction pair form करता है। Long range conservative central force होता है, इनवर्स स्क्वायर लॉ को फॉलो करता है, ऑलवेज अट्रैक्टिव होता है, मीडियम इंडिपेंडेंट होता है, मेडिएटेड बाय ग्रेविटॉन होता है, एक्शन रिएक्शन पेयर बनाता है। ये सारी मोटी मोटी बातें हो गई। एक दो छूट गया होगा तो आप ऐड करना, नहीं तो बोलना कि सारी बातें हो गई सर, डन है ये बस।
और, अ, सुपर, प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन ये कहता है कि एक मास जब किसी दूसरे मास पर फोर्स लगा रहा होगा तो वो जो फोर्स है इस मास ने जो इस पर लगाया है वो फोर्स की वैल्यू तीसरे मास के प्रेजेंस पर डिपेंड नहीं करते। यही सुपरपोजिशन थ्योरम है। यही क्या है, सुपरपोजिशन थ्योरम है। बड़ा फेमस और सवाल जो इलेक्ट्रोस्टैट में भी आता है, gravitation में भी आता है कि बताइए अगर इक्विलेटरल ट्रायंगल के साइड पे तीन ऑब्जेक्ट रख दिए आइडेंटिकल तो किसी एक पे बाकी दो की वजह से फोर्स बताइए। तो ये साहब अपनी तरफ इसको सेंट्रल है तो लाइन ज्वाइनिंग के लॉन्ग फोर्स लगाएगा F is equal to G M M M square by A square. ये लाइन ज्वाइनिंग के लॉन्ग फोर्स लगाएगा F is equal to G M square by A square. दोनों फोर्स की वैल्यू सेम है, हाँ सर। इक्विलेटरल ट्रायंगल होने की वजह से एंगल 60 डिग्री, हाँ, तो नेट फोर्स इधर हो जाएगा और उसकी वैल्यू होगी, नेट फोर्स की वैल्यू होगी सेम फोर्स का मैग्नीट्यूड 60 डिग्री पे root three G M square by A square. तो सर इसको अगर मैं यहाँ से रिलीज कर दूं तो कितने एसेलरेशन से भागेगा, तो फोर्स बटा मास ही तो एसेलरेशन होता है, तो एसेलरेशन होगा root three G M by A square. कितनी आसान हो गई सर। ऐसा भी होता है कि एक स्क्वायर है उसके चारों कॉर्नर पे मास रख दिए, तो बताइए एक पे बाकी तीनों की वजह से फोर्स कितना लगेगा, साइड लेंथ एल है तो ये इसको अपनी तरफ खींचेगा, ये अपनी तरफ खींचेगा एफ एफ से, ये जो फोर्स लगाएगा और ये जो फोर्स लगाएगा इस पर उसका मैग्नीट्यूड सेम होगा और डायरेक्शन 90 डिग्री पर होगा, तो ये दोनों फोर्स मिलके हो जाएगा रूट टू एफ। और एम मास का डिस्टेंस ज्यादा है यहां से तो वो कुछ इसी लाइन में लगाएगा एफ डैश। इन दोनों फोर्स की डायरेक्शन सेम है तो सिंपल ऐड कर देंगे आप, यहां से फोर्स आपको निकल जाएगा, कोई खास बात नहीं। इक्विलिब्रियम के सवाल आते हैं कि मान लीजिए एम मास का ऑब्जेक्ट और ये एन टाइम्स एम मास का ऑब्जेक्ट, एन में भी greater than than this object, तो इससे कितना गुना ज्यादा है। तो इस केस में जो तीसरा मास हम एक्स डिस्टेंस पे रखते हैं ताकि उस पर नेट फोर्स इसके और इसके वैसे कैंसिल हो जाए, तो एक्स की वैल्यू क्या होनी चाहिए अगर इन दोनों मास के ऑब्जेक्ट के बीच की डिस्टेंस स्मॉल आर है तो। क्या कि एम आर स्टार मैंने आपको बताया हुआ है, जैसे ये मास है वो एन एम मास है, यहाँ से डिस्टेंस कितना होना चाहिए कि ये इक्विलिब्रियम में आ जाए, इस पर नेट फोर्स बेटा क्या लगे, जीरो लगे। तो x is equal to होता है आर बटा root under N plus one. इसको वेरीफाई करने के लिए यहाँ पे एक एम आर स्टार लगा सकते हैं। अगर एन बराबर वन होता तो मिड में आता ये पॉइंट, जब दोनों मासेस बराबर है तो इक्विलिब्रियम तो मिड पॉइंट पे आएगा, हाँ, तो इनको वन रख दो, इनको वन रखोगे x is equal to R बटा वन प्लस वन टू हो जाएगा। देखो कितना अच्छा है, बोलो जोरदार, समझ में आया कि नहीं। और ये इलेक्ट्रोस्टैट में भी वैलिड होता है, हाँ, लेकिन यहाँ पे मासेस एक ही तरह के हो सकते हैं, वहां चार्ज दो तरह के होते हैं, तो कभी बीच में भी आ सकता है आइडेंटिकल चार्जेस के लिए, और अगर डिफरेंट चार्जेस है तो छोटे वाले चार्ज से उस तरफ होगा जिसकी वैल्यू होगी एक्स की, x is equal to R बटा रूट एन माइनस वन। यहाँ पे होता है सेम आइडेंटिकल चार्जेस या आइडेंटिकल मास के लिए, मास तो आइडेंटिकल होगा, आइडेंटिकल चार्ज के लिए भी लगता है x is equal to R बटा रूट एन प्लस वन, ठीक है। अच्छा, इसमें ऐसे भी सब सवाल आता है कि एम मास का ऑब्जेक्ट ये ओरिजिन पे है, फिर एक एम मास का ऑब्जेक्ट वन कॉमा जीरो पे है, फिर एम मास का ऑब्जेक्ट टू कॉमा जीरो पे है, फिर एम मास का ऑब्जेक्ट फोर कॉमा जीरो पे, फिर एम मास का ऑब्जेक्ट एट कॉमा जीरो पे। तो इस वाले पर नेट फोर्स बताइए क्या होगा। इन टाइम्स मैंने जीपी सीरीज से कराया, क्या कर लोगे ये सवाल? हाँ सर बहुत ईजी है, जीपी सीरीज से कर लेंगे। अब 2013 में एक सवाल पूछा है, two particle of equal mass m moves in a circle of radius r under the action of mutual gravitational attraction, then speed of the each particle will. NEET में दो बार पूछा है, जेई में दस बार पूछा है सवाल कि दो आइडेंटिकल पार्टिकल है एम और एम, ये एक दूसरे को अपनी तरफ फोर्स लगा के खींच रहे हैं, एक दूसरे को अपनी तरफ फोर्स लगा के क्या कर रहे हैं, खींच रहे हैं, ठीक। तो इनका स्पीड बताइए कितने रेडियस पे दिया, रेडियस आर, आर रेडियस के सर्कुलर पाथ पे ये घूम रहे हैं, इनकी स्पीड क्या हो सकती है। सबसे पहली बात, सर्कुलर पाथ पे घूमने के लिए जो फोर्स लगता है वो सेंटर की तरफ लगना चाहिए, सेंट्रीपिटल फोर्स, जिसकी वैल्यू होती है M B square by R. हाँ सर होती है, सेंटर की तरफ सेंट्रीपिटल फोर्स लगना चाहिए M B square by R. वो कौन लगाएगा सर, इन दोनों का म्यूचुअल ग्रेविटेशनल फोर्स, वो भी सेंटर की तरफ जाएगा जब ये डायमेट्रिकली अपोजिट पॉइंट पे होंगे, तो जी एम स्क्वायर बटा यहां से और ये इस मास के बीच में डिस्टेंस हो जाएगा टू आर का होल स्क्वायर। तो एम से एम स्क्वायर काटोगे एम आएगा, आर से एक आर स्क्वायर यहाँ पे कटेगा बस, तो आर रहेगा फोर आर स्क्वायर आ जाएगा। तो जी स्मॉल एम बटा इस एक आर से आर स्क्वायर काटोगे आर बचेगा फोर आर, तो वी की वैल्यू आ गई रूट अंडर जी एम बटा फोर आर. डी आर आई क्या? <laughs> बिल्कुल सही है। नेक्स्ट देखिए, बड़ा बढ़िया सवाल है, इलेक्ट्रोस्टैट में भी ऐसे सवाल मैंने कराया है आपको। Two object of equal masses placed at a certain distance, M और एम को सर्टेन डिस्टेंस नहीं दिया है तो डी मान लेते हैं। Two object of equal masses placed at certain distance from each other attracts each other with a force of F. F force से एक दूसरे को अट्रैक्ट किया, हो जाएगा G M square by D square. If one third mass of from one object transfer to the other, मतलब इसका जो मास है ना एम, उसका one third M by three निकाल दिया तो बचेगा क्या सर, इसमें बचेगा टू एम बाई थ्री, और इसको दे दिया इसमें, तो M plus M by three four M by three. अब इसके बीच में कितना फोर्स लगेगा, तो एफ डैश हो जाएगा जी टू एम और फोर एम, तो आठ एम बटा तीन तिहाई नाइन डी स्क्वायर, तो eight by nine times force तुम्हारा चेंज हो गया, ये आंसर आ गया, बस कम हो गया थोड़ा फोर्स। हाँ, जब इक्वल इक्वल रहते हैं तभी फोर्स मैक्सिमम लगता है। जैसे ये सवाल आपने देखे होंगे या किए होंगे कि एम मास को मैं दो पार्ट में डिवाइड करके किसी सर्टेन डिस्टेंस पे रखता हूं, तो एम वन एम टू का रेशियो क्या होना चाहिए कि इनके बीच एम वन एम टू के बीच फोर्स मैक्सिमम लगे, तो एम वन एस टू का जो रेशियो आना चाहिए वो वन इज टू वन आना चाहिए। तुम अगर दो हिस्से में बांटोगे तो ग्रेविटेशनल फोर्स मैक्सिमम तभी लगेगा जब इन दोनों का वैल्यू बराबर हो।
कई बार m1 और m का रेशियो पूछेंगे ताकि फोर्स मैक्सिमम लगे। M1 बटा m का रेशियो पूछेंगे तो वन इज टू टू, क्योंकि इसको बराबर हिस्सों में बांटोगे तो फिफ्टी फिफ्टी हुआ, तो इसका आधा ही होगा ना ये। क्लियर है क्या ये बात, बता दीजिए प्लीज। देखिए असर्शन रीजन, सेलेक्टिव सवाल जो एकदम रिलेवेंट है, NEET में आ सकते हैं, कंसेप्चुअल दो लाइन के न्यूमेरिकल वो करा रहा है आपको। The law of gravitation holds good for any pair of bodies in the universe. सही बात है। लॉ ऑफ gravitation जो है ना, न्यूटन्स लॉ का फॉर्मूला नहीं, law of gravitation, phenomena of gravitation, law of gravitation holds good for any pair of bodies in this universe. Yes, gravitation तो किसी भी दो ऑब्जेक्ट के बीच में लगता है लॉ ऑफ gravitation. हाँ, न्यूटन्स लॉ का फॉर्मूला अगर बोले तो वो नहीं लगेगा। The weight of any person become zero when the person is at the centre of earth. Centre of earth पे जो ग्रेविटेशनल फोर्स होता है अर्थ के और बॉडी के बीच में जीरो हो जाता है, इसलिए वेट जीरो हो गया है ना। तो both statement and second are true, मेरे हिसाब से फर्स्ट आंसर आएगा। Assuming that to be sphere, अच्छा ठीक है। Next is, next is acceleration due to gravity. Acceleration due to gravity, acceleration due to gravity बेटा एक ही बोर्ड पे एकदम शानदार तरीके से मैं तुम्हें बताऊंगा। मान लीजिए कोई प्लेनेट है या अर्थ है जिसकी रेडियस है आर और मास है कैपिटल एम, तो सेंटर अर्थ के सरफेस पर, एग्जैक्टली अर्थ के सरफेस पर, मतलब अर्थ के सरफेस पे कोई स्मॉल एम ऑब्जेक्ट का मास रखोगे तो इन दोनों के बीच में फोर्स क्या लगेगा? इन दोनों के बीच में फोर्स लगेगा G capital M small M बटा स्मॉल एम बटा, अच्छा एक मिनट एक मिनट एक मिनट, एक चीज और मैं तुम्हें बता दूं, ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी, उसके बाद हम एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी पे जाते हैं। ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी, ग्रेविटेशनल, क्योंकि एक छोटा सवाल आ गया तो गलत नहीं होना चाहिए भाई। Gravitational field intensity, gravitational field intensity क्या होता है सर? ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी होता है, जैसे मान लीजिए कि स्मॉल एम मास का ऑब्जेक्ट है तो आर डिस्टेंस पे इसकी फील्ड कितनी होगी, आर डिस्टेंस पे बेटा इसकी जो फील्ड होगी, आर डिस्टेंस पे जो इसकी फील्ड होगी वो होगी फोर्स पर यूनिट मास। और ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी फोर्स की डायरेक्शन में होता है, मतलब ये वेक्टर है। जैसे force experience per unit charge electric field होता है, force experience per unit charge electric field होता है, force experience per unit mass gravitational field intensity होती है। ये वेक्टर होता है, फोर्स के अलॉन्ग इसका डायरेक्शन होगा। इसका यूनिट क्या होगा? यूनिट होगा newton per metre, newton per KG, sorry metre नहीं, नीचे मास है, newton per KG. Newton per KG को लिख सकते हो मीटर पर सेकंड स्क्वायर, मतलब सेम एज एसिलरेशन। क्या होता है? Same as acceleration. और ये हमेशा पोजीशन वेक्टर के अपोजिट होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कोई भी मास रखोगे तो ये जो इस पर फोर्स लगाएगा वो इस डायरेक्शन में लगाएगा ना, एम मास पे लगने वाला फोर्स, फोर्स किधर लाएगा? पीछे की तरफ लाएगा। तो पॉइंट मास की वजह से यहाँ पे ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी लिखोगे तो लिखोगे आप फोर्स, फोर्स होगा आपका जी कैपिटल एम यहाँ पे स्मॉल एम बटा आर स्क्वायर बटा एम, क्योंकि फोर्स बटा मास, एम से एम कट गया। वेक्टर फॉर्म में लिखोगे तो माइनस साइन लगाओगे कि फोर्स जो है वो इसके पोजीशन वेक्टर के अपोजिट लग रहा है। ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी आएगा minus G M R square into R cap. R cap तो डायरेक्शन बता रहा ना कि फोर्स की डायरेक्शन पीछे की तरफ है, फोर्स की डायरेक्शन किधर है, पीछे की तरफ है। अच्छा, रिंग का ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी क्या होगा, जैसा इलेक्ट्रिक फील्ड आता है रिंग का यहां से एक्स डिस्टेंस पे, वैसा ही ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी आएगा। इलेक्ट्रिक फील्ड क्या आता है तुम्हें तो याद रखना पड़ेगा ना, के क्यू एक्स, ये डिस्टेंस एक्स बटा R square plus X square का पावर थ्री बाई टू। क्या इसका ग्राफ भी बनाया था, कुछ ऐसा बनता है? हाँ sir, x is equal to R by root two पे इलेक्ट्रिक फील्ड मैक्सिमम होता है। उसी तरीके से ग्रेविटेशनल फील्ड होगा आई बराबर जी, इसका मास m बटा x R square plus X square का power three by two, that's it. यहां पे आप अगर ग्राफ बनाएंगे आई वर्सेस एक्स का, ये ऐसा ही ग्राफ बनेगा और that x is equal to R by root two पे आपका आई मैक्सिमम आएगा। सेम वही डिट्टो छमा छम। हॉलो स्फीयर के लिए देखते हैं, हॉलो स्फीयर के लिए देखते हैं। जब आप हॉलो स्फीयर के लिए बात करेंगे तो हॉलो स्फीयर अंदर खाली है, तो अंदर से स्मॉल आर डिस्टेंस पे कहीं भी आप फील्ड निकालने जाओगे तो पूरा स्फीयर इस पॉइंट पर कोई स्मॉल एम मास रख के फोर्स उस पर लगेगा। फील्ड का मतलब क्या था, force on a unit mass. तो पूरा सिस्टम, पूरा स्फेरिकल का सरफेस, क्योंकि अंदर खाली है पूरा, इस पर एम पर जो फोर्स लगाएगा वो जीरो लगेगा। तो इनसाइड, इनसाइड आपका ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी क्या होता है, zero. Same as hollow sphere के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होता है। सर मजा आ गया। इससे स्मॉल आर डिस्टेंस पे कहीं आउटसाइड रीजन में यहां देखोगे तो आउटसाइड रीजन में सेम वैसा ही आएगा जैसा पॉइंट मास का है। सारे स्फीयर के मास को आप सेंटर पे मान के लिखेंगे आर कैप डायरेक्शन के लिए। मैग्नीट्यूड लिखोगे तो आई बराबर जी एम बटा small R square, that's it. और अगर आप सरफेस पर लिखोगे भाई तो सरफेस पर स्मॉल आर को कैपिटल आर लिख दो, स्मॉल आर को कैपिटल आर लिख दो। अगर आप ग्राफ बनाते हो magnitude of gravitational field intensity और आर का, magnitude of gravitational field intensity और आर का, तो अंदर में ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी जीरो है और सरफेस से बाहर रेक्टेंगुलर हाइपरबोलिक है। बोलो मजा आया कि नहीं? स्मॉल आर बराबर कैपिटल आर, अंदर में जीरो है। अच्छा, कई बार ग्राफ ना आई वर्सेस आर का पूछ लेगा, तो आई वर्सेस आर का ग्राफ कैसा बनेगा? आई वर्सेस आर का ग्राफ ऐसा बनेगा, पर नीचे क्यों बनेगा? क्योंकि आई निगेटिव है, आई निगेटिव है सर। लेकिन ऑप्शन में आई का ही ग्राफ ये सही दिया हुआ, यही ऑप्शन में, ऐसा कोई ऑप्शन ही नहीं है ऐसा। अच्छा, चार ऑप्शन ऐसा है।
चार ऑप्शन कुछ इस तरह का है तो हम ये टिक करेंगे। ये तो अंडरस्टूड अंडरस्टैंडिंग के ऊपर है, ठीक है सर। सॉलिड स्फीयर में क्या होता है, आओ सॉलिड स्फीयर का सिखाए तुम्हें। सॉलिड स्फीयर का देखो, ये मान लो सॉलिड स्फीयर है, मास हर जगह, तो अंदर में जिस तरीके से इलेक्ट्रिक फील्ड वेरी करता है, आपको याद है सॉलिड स्फीयर के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है? सॉलिड स्फीयर के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है, याद होना चाहिए, के क्यू स्मॉल आर बटा कैपिटल आर क्यू। ले साला, तो ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी क्या हो जाएगा, जी एम स्मॉल आर बटा कैपिटल आर क्यू। कोई दिक्कत ही नहीं, कोई दिक्कत ही नहीं है। मास किसका है? स्फीयर का मास अंदर में यही होता है, इनसाइड में, इनसाइड में जो ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी होता है या इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी होता है, डिस्टेंस बढ़ाने पे बढ़ता है। और सरफेस पर क्या हो जाएगा, सरफेस पर स्मॉल आर को कैपिटल आर रख दो, तो जी मास एम स्मॉल आर को कैपिटल आर रखोगे तो कैपिटल आर से कैपिटल आर क्यू कटेगा, कैपिटल आर स्क्वायर। डायरेक्शन देखोगे तो अट्रैक्टिव फोर्स होने की वजह से आई की डायरेक्शन अंदर आएगी, तो यहाँ पे डायरेक्शन के साथ लिखोगे तो वेक्टर में आर माइनस आर कैपिटल। अच्छा, आउटसाइड रीजन में क्या होगा सर, आउटसाइड रीजन में सारे मास को सेंटर पे मानेंगे, तो minus G M by capital नहीं स्मॉल आर का होल स्क्वायर आर, सारे मास को कहाँ मानेंगे, सेंटर पे मानेंगे। अब ये तुम्हारा हो गया I mod of I versus R का ग्राफ, स्ट्रेट लाइन पीक पे होगा सरफेस पर और फिर रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। और ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी होता है force by unit mass. Similarly, similarly acceleration due to gravity भी तो होता है force upon mass. Acceleration, acceleration तो फोर्स अपॉन मास, और ग्रेविटी की वजह से देख रहे हैं, अर्थ प्लेनेट की वजह से देख रहे हैं, तो इसी एक्सेलरेशन को हम acceleration due to gravity G बोलते हैं। सर अगर आप कहना चाह रहे हो, आप कहना चाह रहे हो कि सरफेस पे हमने ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी इतना लिखा है किसी स्फीयर के, हाँ अर्थ भी तो स्फीयर है, तो अर्थ के सरफेस पे ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी इतनी होगी अर्थ की, हाँ, और जो ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी होती है वो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कहते हैं, हाँ, तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी ही है। अगर मैं यहां पे लिख दूं तो बुरा मत मानना चाचा मोहन, बुरा मानेगा क्या? बुरा मान नहीं तो अपनी शकल का मान, अपनी बुद्धि का मान, इसका तो बाद में मानना। यहां पे अगर मैं लिख दूं acceleration due to gravity on earth surface G M by R square, तो इसमें कोई बुराई नहीं है, एकदम यही होगा, यही है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। और आर के साथ ग्राफ बनाओगे <clears throat> रेक्टेंगुलर हाइपरबोलिक बनेगा आ, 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 सरफेस पर, यस सरफेस पर, किसी भी प्लेनेट के सरफेस पर जी एम बटा आर स्क्वायर है। तो इसका मतलब सर अंदर में ये होगा, हाँ अंदर में ये होगा, सर बाहर में ये होगा, हाँ बाहर में ये होगा। अगर तुम सेंटर से आर डिस्टेंस पर देख रहे हो तो यही तो आएगा जी एम बटा आर स्क्वायर। वहां पे क्या करते हैं कि हम सेंटर से आर डिस्टेंस पर ना बोल के हम बोलते हैं कि ये डिस्टेंस है कैपिटल आर और सरफेस से ये है एच। तो स्मॉल आर जो सेंटर से मेजर कर रहे हैं, स्मॉल आर जो सेंटर से मेजर कर रहे हैं उसको आर प्लस एच लिख देते हैं। हाँ, तो इसको लिख देते हैं जी एम बटा R plus H का होल स्क्वायर स्मॉल आर को। अच्छा एक बात बताओ, जीएम को जी नॉट आर स्क्वायर लिख सकते हो क्या? देखो ना, जीएम को जी नॉट आर स्क्वायर लिख सकते हो। हाँ, तो जीएम को लिख सकते हैं जी नॉट आर स्क्वायर बटा आर प्लस एच का होल स्क्वायर। यही तो acceleration due to gravity height पर है, एच एट हाइट, यही तो acceleration due to gravity H height पे है। देख, अच्छा अगर डी डेप्थ पर हम देखें या सेंटर से आर डिस्टेंस पर देखें, अंदर में इनसाइड, इनसाइड सेंटर से आर डिस्टेंस पर देखें तो क्या सर ये आएगा, सेंटर से आर डिस्टेंस पर ये आएगा? हाँ यही आता है, G M small R by capital R, ये तो आता है। बस यहाँ पे दो चीज करना है कि जी एम को, इस जी एम को जी नॉट आर स्क्वायर लिख दो। तो सर जी एम को जी नॉट आर स्क्वायर लिखेंगे, हाँ लिखो कोई दिक्कत नहीं, आर स्क्वायर लिखेंगे और ये तुम्हारा स्मॉल आर बटा कैपिटल आर है। हाँ तो ये कट के ऊपर आर आ जाएगा। अरे भाई साहब वही तो मैं कहूँ गलती कैसे हो रहा है, ये जी स्मॉल एम आर बटा आर क्यूब है ना अंदर में, ये फॉर्मूला लिखा है ना inside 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 R cube, तो ये हो जाएगा जीएम को लिखोगे जी नॉट आर स्क्वायर, तो आर स्क्वायर से आर क्यूब कटेगा, नीचे आर आ जाएगा ये। तो सेंटर से आर डिस्टेंस पे ये तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का फॉर्मूला है। क्या फील आ गई पूरी? अच्छा स्मॉल आर को मैं क्या लिख सकता हूँ, यहां से सेंटर से देख रहा हूं, मान लो सरफेस से ये डी डेप्थ है, तो डी को लिख सकता हूं capital R minus small R. D क्या हो जाएगा, capital R minus small R. Sorry small R को क्या लिख सकता हूँ, स्मॉल आर को लिख सकता हूँ कैपिटल आर माइनस डी। अरे कैपिटल आर में से डी घटा दूंगा तो स्मॉल आर आएगा। हाँ स्मॉल आर को लिख सकता हूँ G naught capital R R minus D. इस आर को अंदर ले जाओगे तो होगा G naught one minus D by R. बोलो एकदम मोक्ष मिल गया कि नहीं मिल गया? Sir acceleration due to gravity और डिस्टेंस का ग्राफ भी देखते हैं, जब ये फॉर्मूला ही यही लिखा है तो ग्राफ भी तो ऐसा ही बनता है। ये एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी के मॉड वर्सेस डिस्टेंस का ही तो फॉर्मूला है। अगर साइन के साथ देखेगा, साइन के साथ देखेगा तो ये तो ग्राफ बनता है। लो जी बोलो आई बोलो जो मर्जी है बोल लो, सिंपल आई और जी है। मॉड ऑफ जी और मॉड ऑफ आई का आर के साथ देखोगे तो ये बना है। एकदम रगड़ दिया कि नहीं रगड़ दिया कंसेप्ट को बताओ। तो तुम्हें ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी भी समझ में आ गया और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी भी समझ में आ गया, फील भी आ गया कि फोर्स बटा मास वो होता है, फोर्स बटा मास एक्सेलरेशन भी होता है। तो एग्जैक्टली सेम सेम आया है, एग्जैक्टली सेम सेम आया। मैं फिर से दोबारा से बताऊंगा तुम्हें, कोई दिक्कत नहीं है। मान लो ये अर्थ है जिसका रेडियस आर है, मास एम है, तो इसके सरफेस पर जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होता है वो होता है G M by R square. अगर डिफरेंट डिफरेंट प्लेनेट के सरफेस पे acceleration due to gravity compare करो, डिफरेंट डिफरेंट प्लेनेट के सरफेस पे acceleration due to gravity compare करो, तो G naught inversely proportional to radius of square होता है अगर आप मास को कांस्टेंट मानते हो तो। मतलब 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 मैं डिस्टेंस के साथ नहीं, मैं डिस्टेंस के साथ नहीं, प्लेनेट के रेडियस के साथ उसके acceleration due to gravity surface पे ग्राफ बनाओगे तो रेक्टेंगुलर हाइपरबोलिक बनेगा। जब आप मास को क्या लेंगे, कांस्टेंट। एक प्लेनेट के लिए अलग अलग डिस्टेंस पे नहीं देख रहे हैं, अलग अलग प्लेनेट का अगर रेडियस के कंपेयर में देखें, जब सारे प्लेनेट का मास कांस्टेंट है तो G naught inversely proportional to R आएगा। अच्छा, एम को लिख सकते हैं four by three pi R cube, तो जी आर स्क्वायर इसको लिख सकते हैं four by three pi R cube rho, mass को लिख सकते हैं डेंसिटी टू वॉल्यूम। तो आर स्क्वायर से आर क्यूब कटेगा तो यहाँ पे आर आएगा, ये बनेगा four by three pi G rho R. तो अब अगर आप ग्राफ बनाओगे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी और रेडियस का, क्या एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी और रेडियस का, तो स्ट्रेट लाइन बनेगा। मतलब, मतलब किसी भी प्लेनेट के सरफेस पे, बहुत सारे प्लेनेट के सरफेस पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी और उसके रेडियस के साथ ग्राफ बनाओगे तो जितना ज्यादा रेडियस होगा एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी उतना ज्यादा होगा अगर सारे प्लेनेट की डेंसिटी कांस्टेंट है तो। ये बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन है। अलग अलग प्लेनेट की एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी उसके सरफेस पे कंपेयर करोगे तो जिसका रेडियस ज्यादा होगा उसका एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी ज्यादा होगा जब सबका डेंसिटी सेम है तो। अलग अलग प्लैनेट के सरफेस पर acceleration due to gravity compare करोगे तो जितना बड़ा रेडियस होगा एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कम होगा अगर उनके मासेस सेम है तो। बोलो मजा आया कि नहीं। अब है एच हाइट पर, तो एच हाइट पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी तो जी नॉट आर स्क्वायर बटा आर प्लस एच का होल स्क्वायर, ये है असली ओरिजिनल फॉर्मूला एच हाइट पर, जहां पे एच सरफेस से उस पॉइंट की हाइट है। अब यहां पे बात ये आती है कि एग्जैक्टली जब आर एच के कंपरेबल हो, जैसे आर एग्जाम्पल में, एग्जाम्पल में कंपरेबल मतलब इक्वल नहीं, कंपरेबल हो, जैसे आर तुम्हारा जो हाइट जो है ना तुम्हारा वो 3200 किलोमीटर हो या 1600 किलोमीटर हो, मतलब हाइट तुम्हारा 500 किलोमीटर से ज्यादा, तब तो तुम ये फॉर्मूला लगाओगे, तब असली वाला फॉर्मूला लगाओगे। असली वाला मतलब ये G H is equal to G naught R square बटा आर प्लस एच का होल स्क्वायर, ये फॉर्मूला लगाओ। 1600 किलोमीटर है, 800 किलोमीटर है तो ये फॉर्मूला लगाओ, 800 किलोमीटर है तो फॉर्मूला लगाओ, 1600 किलोमीटर तो फॉर्मूला लगाओ। लेकिन अगर तुम्हारा हाइट 32 किलोमीटर है, लेट से 64 किलोमीटर है, 500 से कम किलोमीटर है ना, तो भाई ये फॉर्मूले में ये आर रखोगे चौसठ सौ किलोमीटर, 6400 किलोमीटर, और इसको रखोगे 64 किलोमीटर, तो निग्लिजिबल हो जाएगा। तो इसके लिए बाइनोमियल अप्रोक्सीमेशन से ये फॉर्मूला आता है कि जी एच बराबर G naught one minus two H by R. ये बाइनोमियल अप्रोक्सीमेशन से नकली फॉर्मूला है, ये 500 से कम हाइट होगा तब यूज करेंगे, 500 से कम हाइट होगा तब यूज करेंगे। एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी 10%, 20%, 40% चेंज हो रहा है, मतलब ये असली वाले फॉर्मूले से ज्यादा हाइट पे चेंज हुआ होगा। एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी 5% से कम चेंज हुआ है कहीं फॉर्मूले में, तो ये फॉर्मूला यूज करेंगे। कम चेंज कम हाइट पर, ज्यादा चेंज ज्यादा हाइट पर, तो 5% से कम चेंज है Change is greater less than five percent, five percent से कम चेंज है ये लगाएंगे, 5% से चेंज ज्यादा है तो ये लगाएंगे, असली लगाएंगे। क्लियर है क्या? फॉर्म सवाल करके दिखाऊंगा। डी डेप्थ पे जो हम देखते हैं वो होता है G naught one minus D by R. ज्यादा हो डेप्थ कम हो डेप्थ, दोनों में यही लगता है, यही असली यही नकली, यही हमारा रखवाला, असली नकली सारे डेप्थ पे यही लगता है। Delta G by G depth पर देखेंगे तो ये आता है minus D by R multiply hundred. Delta G by G height पर देखेंगे छोटे चेंज के लिए तो ये होता है minus two H by R multiply hundred. देख minus two H by R multiply hundred और ये होता है माइनस डी बाई आर. क्या ये याद है? नहीं याद तो ड्राइव करके देख, अभी भी क्या करेगा, अभी भी नहीं है तो ड्राइव करके देख चाचा मोहन। चले सवाल कर, मजा आ जाता। सवाल कर। Assuming the earth to be a sphere, uniform mass density, the weight of the body at a depth d is equal to r by 2। वो तो असली की नकली, जो यहाँ पे डिस्टेंस है वो रेडियस ऑफ अर्थ का आधा कंपेरेबल है ना, हाँ, लेकिन डेप्थ पे असली और नकली तो सेम ही है। From the surface of earth, its weight on the surface of earth is 200 newton. तो डेप्थ आर बाई टू पे वेट पूछा है, वेट उतना ही चेंज होता है जिस फ्रैक्शन में acceleration due to gravity change होता है। तो acceleration due to gravity D depth पर देखोगे G naught one minus D by R, D की value R by two, D की वैल्यू आर बाई टू रख दो, डी की वैल्यू रखो आर बाई टू, कट के हाफ आएगा, वन माइनस हाफ तो रहा जी नॉट बाई टू। तो, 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 तो जी नॉट इज इक्वल टू होगा टू डी, टू जी डी, या क्या है weight on the surface of earth 200 newton. तो एक, एक काम करो, ये तूने निकाला ना, दोनों तरफ एम से मल्टीप्लाई करो, weight at D depth, weight at earth surface, ये है दो सौ बटा दो सौ है। और दूसरी बात, अगर मैं तुम्हें यहाँ पे, हालांकि जेईई मेन 2023 का सवाल है, एक बात पे ध्यान केंद्रित करना चाहूँ, मैंने कोई ऑप्शन से छेड़खानी नहीं की है, तो एक छोटी सी सोच है जो आपको दुनिया से अलग बनाएगी। एम आर स्टार जोरदार, कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दिया, लिख दे अगर मेरे से पहले आपने सोच लिया तो। कुछ इस सवाल को पढ़ के सॉल्व करके आंसर लगा के कुछ दिखा तो पहले लिख दो, कोई बात नहीं, स्क्रीन पॉज करके देखो, और नहीं तो आप समझो। अगर सरफेस ऑफ अर्थ पे उसका वेट 200 न्यूटन है तो सरफेस ऑफ अर्थ पे acceleration due to gravity maximum होता है, नीचे जाएंगे तो भी घटता है, ऊपर जाएंगे तो भी घटता है, ग्राफ से देख ले भाई, यहाँ पे तो मैक्सिमम इधर भी घट रहा है, इधर भी घट रहा, हाँ तो 200 से ज्यादा तो हो ही नहीं सकता, 400, 500, 300, 100, 100 आंसर होगा। आप समझ में आया? तो ऐसी छोटी छोटी चीजें खूब सारे कंसेप्ट को अच्छे से डिटेल में समझेंगे और फिर सवाल करेंगे, तभी समझ में आएगा ना क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा please. Acceleration due to gravity is different at different places on the surface of earth. Yes, अगर आप सरफेस ऑफ अर्थ में भी देखेंगे तो शेप एंड साइज की वजह से इक्वेटर की रेडियस पोल की रेडियस से ज्यादा होती है। तो पोल सेंटर से पास हो गई, मास तो वही लोग हैं, लेकिन पोल का रेडियस कम है, तो acceleration due to gravity pole पे ज्यादा होता है इक्वेटर के कंपेयर पे। Acceleration due to gravity increases as we go down below the earth surface. Acceleration due to gravity increases as we go down below the earth surface. नहीं भाई, अंदर जाएंगे तो घटता है, इंक्रीज थोड़ी ना होता है। तो <clears throat> स्टेटमेंट फर्स्ट ट्रू है लेकिन सेकंड आपका फॉल्स है। अच्छा, अर्थ सरफेस के रोटेशन की वजह से भी एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी पे फर्क आता है। जैसे ये घूम रहा है बेटा, इक्वेटर से अगर थीटा एंगल पे जाके यहाँ पे आप एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी देखते हैं तो जी इस पॉइंट पे जो होगा, ये मतलब जी डैश लिख लेता हूँ, जी डैश बराबर G naught minus omega square R cos square theta होता है। अगर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी किसी थीटा एंगल पे देखेंगे तो यह आएगा, पोल पे देखेंगे, पोल पे, पोल पे तो थीटा नब्बे, थीटा नब्बे कॉस नब्बे जीरो होता है, तो पोल पे रोटेशन का कोई फर्क नहीं पड़ता है। अगर अर्थ रोटेट कर रहा है तो भी अर्थ रोटेशन बंद कर दे तो भी पोल पे acceleration due to gravity same ही रहेगा। इक्वेटर पे अगर रोटेट कर रहा है तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कम होगा, रोटेशन बंद कर दे तो बढ़ जाएगा, तो इक्वेटर पे माइनस हो रहा है, कम होगा ना रोटेशन की वजह से। रोटेशन बंद कर दे तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी यहाँ पे क्या होगा, बढ़ जाएगा। रोटेशन बंद कर दे तो बढ़ जाएगा। अच्छा, रोटेशन बढ़ाएंगे तो घटेगा, हाँ, तो कितना रोटेशन बढ़ा दे कि जीरो हो जाएगा घट के, सत्रह गुना रोटेशन अगर बढ़ जाएगा, या टाइम पीरियड चौरासी पॉइंट छह मिनट या फोर मिनट होता है, इतना टाइम हो जाए अगर ड्यूरेशन का, मतलब सत्रह गुना, अभी टाइम पीरियड क्या है दिन और रात का, चौबीस आवर, चौबीस आवर को सत्रह से डिवाइड कर दो ये आएगा, तो सत्रह गुना स्पीड बढ़ जाए, रोटेशन ऑफ टाइम सत्रह गुना कम हो जाए, चौरासी पॉइंट सिक्स या फोर मिनट अगर ड्यूरेशन हो जाएगा दिन और रात का, तो आप अर्थ सरफेस पे वेटलेसनेस महसूस करेंगे, अर्थ सरफेस पे वेटलेसनेस महसूस करेंगे। ये ठीक है, हो गया, ये हो गया। अब आइए सवाल करते हैं, radius of the two planet A and B. अब देखिए सवाल किस तरीके से घुमा के पूछे जाएंगे। Radius of the planet A and B are R and four R, ठीक है, and the density rho and rho by three. Density same नहीं, अलग है, लेकिन डेंसिटी दिया हुआ है, मास नहीं दिया हो तो डेंसिटी वाला फॉर्मूला यूज करेंगे। Then ratio of acceleration due to gravity at their surfaces, अभी बताया ना, तो जोरदार मजा आएगी नहीं। Acceleration due to gravity surface पर डेंसिटी के टर्म्स में होता है four by three pi G rho R, radius of earth या रेडियस ऑफ प्लेनेट। तो acceleration due to gravity proportional to rho and R. तो पहले का देखोगे ए का, तो उसकी डेंसिटी है रो और रेडियस है। दूसरे का देखोगे सरफेस पे, दूसरे प्लेनेट के सरफेस पे डेंसिटी है रो बाई थ्री और रेडियस है फोर आर. ये इससे कट जाएगा, तीन ऊपर तीन बटा चार आंसर, तीसरा आंसर। बता भाई साहब, यही के सवाल है भाई, रगड़ दिया कि नहीं बताओ, रगड़ दिया कि नहीं बताओ, तुम बस इतना बताओ कि रगड़ दिया कि नहीं। चलो स्क्रीन पॉज करके इसको सॉल्व करो, स्क्रीन पॉज करके इसको सॉल्व करो। क्या है, rotation of earth shows effect on the value of acceleration due to gravity. हाँ, rotation of earth shows effect on the value of acceleration due to gravity. The effect of rotation of earth on the value of g at the equator is minimum and the pole is maximum. पक, पोल पे तो रोटेशन का फर्क ही नहीं पड़ता, यही मैंने आपको बताया। पोल पे रोटेशन ऑफ अर्थ का कोई फर्क ही नहीं पड़ता है। पोल पे अर्थ के रोटेशन की वजह से एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी में कोई फर्क ही नहीं पड़ता है। इक्वेटर पे पड़ता है लेकिन पोल पे नहीं पड़ता है, पोल पे नहीं पड़ता। समझ गए क्या सर? समझ गए तो देख लो क्या आंसर बनना चाहिए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं भाई, भाई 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 भाई, Acceleration due to gravity decreases as you go up or down from the earth surface. Yes, acceleration due to gravity ऊपर नीचे जाने पे घटती है। Acceleration due to earth gravity same at the depth h and, uh, sorry height h and depth d from the earth surface if h बराबर d। नहीं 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 नहीं, h बराबर 2d होता है वो। Acceleration due to gravity earth surface से h height पे और डेप्थ पे अगर बराबर है तो h बराबर d नहीं होगा, h बराबर 2d होगा करके आप देख सकते हैं। तो पहला सही है, यहाँ भी दूसरा आपका गलत है। नेक्स्ट देखिए, body weight W is projected vertically upward from earth surface to reach a height above the earth which is equal to 9 times the radius of earth. अच्छा, height above the earth, height हमेशा अर्थ सरफेस से मेजर करते हैं, हाइट कभी भी सेंटर ऑफ अर्थ से मेजर नहीं करते, हाइट हमेशा अर्थ सरफेस से मेजर करते हैं। तो height above the earth which is equal to 9 times the radius of earth, then weight of the body at that height will be, weight of the body at that height will be. तो acceleration due to gravity कितना हो जाएगा, तो G H is equal to G naught R square बटा आर स्क्वायर प्लस में असली फॉर्मूला यूज करोगे, बहुत ऊपर चला गया। Height 9 times of earth of radius है, मतलब रेडियस ऑफ अर्थ से भी 9 गुना हाइट, भाई बहुत हुआ, 6400 किलोमीटर गुना 9, ठीक है। तो यहाँ पे हाइट हो जाएगा तुम्हारा नाइन आर का होल स्क्वायर, नहीं नहीं आर प्लस एच का होल स्क्वायर लिखते हैं ना, आर तो आर है, ये हो जाएगा एच को रखोगे नाइन आर का होल स्क्वायर, तो जी नॉट आर स्क्वायर बटा नाइन और आर टेन आर का होल स्क्वायर, मतलब हंड्रेड ऑफ आर स्क्वायर, ये कट जाएगा, तो जी नॉट बटा हंड्रेड, एम से मल्टीप्लाई कर दो तो वेट बटा हंड्रेड आना चाहिए। बी इज आंसर। इतना आसान सवाल है बता। हाँ, if you move from pole to equator, ठीक है, पोल से इक्वेटर की तरफ आ रहे हैं, move from pole to equator, the direction of acceleration due to gravity on earth always point toward the earth, centre of earth, हाँ बिल्ड, without any variation in magnitude. नहीं, मैग्नीट्यूड बदलता है, और मैग्नीट्यूड बदलने के दो कारण हैं, एक तो रोटेशन ऑफ अर्थ से भी पोल पे कोई फर्क नहीं पड़ा, इक्वेटर पे कम हो गया, तो इक्वेटर पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कम होता है, और अर्थ के शेप की वजह से भी इक्वेटर पे कम होता है, पोल पे ज्यादा होता है। मैग्नीट्यूड तो सेम रहेगा ही नहीं। क्या कह रहा है, without any variation in magnitude. At equator the direction of acceleration due to gravity is towards the centre of earth. हाँ ये तो सही है, रीजन सही है यहाँ पे। तो A is true but R is false, A is false बस आर इज ट्रू, ये आंसर चला जाए। समझ रहे हो? The radius of earth shrink by 2% while it mass remains the same, then acceleration due to gravity. देखो radius of earth on the surface of, uh, planet पूछा है, sorry acceleration due to gravity on the surface of planet पूछा है, acceleration due to gravity on the surface of planet होता है G M by R square. अब बोला है कि मास तो कांस्टेंट है कि रेडियस को 2% कम कर दिया, तो delta G naught by G naught is equal to minus two delta R by R. इसको कम किया तो ये भी माइनस में आएगा, हाँ तो माइनस दो दूना चार, चार परसेंट बढ़ेगा।
अरे भाई श्रिंक मतलब कम किया तो ये निगेटिव और minus minus plus, increases by 4%। Sir लेकिन परसेंटेज एरर में तो माइनस नहीं आता, लेकिन यहाँ पे तो चेंज देख रहे हैं, नीचे है इसलिए माइनस आएगा, ऊपर होता तो माइनस नहीं आता। आर स्क्वायर नीचे, आर स्क्वायर नीचे। लो भैया, the variation of acceleration due to gravity with distance R, NEET में भाई सब 3-4 बार पूछे 10 साल में, तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का आर के साथ ग्राफ क्या होगा? तो भाई यहाँ देखिए टेढ़ा लाइन है, देख ऐसे ये लाइन टेढ़ा है, ये सीधा नहीं है, स्ट्रेट नहीं है, अंदर में जबकि स्ट्रेट लाइन वेरिएशन होता है, ये तो हो ही नहीं सकता। एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी अंदर में कांस्टेंट तो होता नहीं, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी अंदर में मैक्सिमम फिर घट रहा है, ये तो होता ही नहीं। ये आंसर होगा परफेक्ट। सेंटर से पर जीरो और प्रोपोर्शनल बढ़ता है फिर ऐसे घटता है, ये टेढ़ा लाइन है ऐसे बना है इसलिए ये गलत है। क्लियर है, समझ में आ रहा है? नेक्स्ट देखो, the length of the second pendulum at a height h is equal to two R from the earth surface will be, length of the second pendulum. सबसे पहले एक बात समझो, लेंथ ऑफ सेकेंड पेंडुलम क्या होता है? लेंथ ऑफ सेकेंड पेंडुलम क्या होता है? सेकेंड पेंडुलम किसको कहते हैं पहले तो ये बताओ, याद करो, ये याद करो, कमेंट बॉक्स में बताओ, ये याद है क्या तुम्हें? सेकेंड पेंडुलम किसको कहते हैं? सेकेंड पेंडुलम किसको कहते हैं? व्हाट इज सेकेंड पेंडुलम? इसको कहते हैं सेकेंड पेंडुलम। देखो T is equal to pendulum, simple pendulum ये होता है 2 pi root under L by G, ठीक है क्या? ये तो ठीक है। अगर आप यहाँ से रूट को इधर ले जाओगे तो ये होगा T square is equal to 4 pi square L by G, G की वैल्यू लगभग 10 और पाई स्क्वायर की वैल्यू लगभग 10, ये कट जाएगा। तो T square T is equal to आप लिख सकते हो रूट अंडर फोर एल, तो L 1 मीटर। सेकेंड पेंडुलम वो पेंडुलम होता है जिसकी लेंथ हम लेते हैं 1 मीटर, लेंथ 1 मीटर लेते हैं सेकेंड पेंडुलम की। लेंथ 1 मीटर लेंगे तो इसकी टाइम पीरियड हो जाएगी 2 सेकेंड, ठीक है ना, टाइम पीरियड हो जाएगी 2 सेकेंड। तो 2 सेकेंड टाइम पीरियड होने के लिए, मतलब 2 सेकेंड टाइम पीरियड होना चाहिए। H is equal to two R पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी क्या होगा वो देख लो। सेकेंड पेंडुलम वो पेंडुलम होता है जिसका, अ, टाइम पीरियड ऑफ ऑसिलेशन 2 सेकेंड होता है। सेकेंड पेंडुलम वो पेंडुलम होता है जिसका टाइम पीरियड ऑफ ऑसिलेशन क्या होता है, 2 सेकेंड होता है, ठीक, ठीक है। टाइम पीरियड उसका क्या होता है, 2 सेकेंड होता है। उसके लिए लेंथ कितना होता है, 1 मीटर होता है, ठीक है। उसके लिए लेंथ हम 1 मीटर रखते हैं। सेकेंड पेंडुलम का जो लेंथ होता है वो 1 मीटर होता है। अब ये क्या कह रहा है, height h is equal to two R पर लेंथ कितना होना चाहिए, radius of the earth and acceleration due to gravity, तो लेंथ सेकंड पेंडुलम का कितना होना चाहिए, ठीक है। टाइम पीरियड 2 सेकंड, 2 is equal to 2 pi root under L by G H, उस हाइट पर एच देख रहे हैं, तो 2 से 2 कट गया, 1 बराबर पाई।
एल हमें निकालना है बटा जी एच क्या होता है, G H, G H, G H, G H होता है, जी एच होता है जी नॉट और हाइट टू आर के बराबर है, जी नॉट आर स्क्वायर बटा आर प्लस एच का, और एच को टू आर रखेंगे, टू आर का होल स्क्वायर। तो यहाँ से आपका टू आर और R three R, three R का स्क्वायर मतलब नाइन आर स्क्वायर, तो पाई रूट अंडर एल बटा G naught, G naught R square nine square, तो नाइन ऊपर चला जाएगा, दो और एक तीन, नाइन ऊपर चला जाएगा और आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कट जाएगा, सिर्फ इतना आएगा। One is equal to pi root under nine L by G naught. Root को हटा दो, रूट को हटा दोगे तो इधर जाके स्क्वायर होगा, ये भी स्क्वायर, ये भी स्क्वायर, वन का स्क्वायर वन, और ये हो जाएगा pi square nine L by G naught. G naught से पाई कटेगा तो एल बराबर एक बटा नाइन आएगा, एक बटा नाइन मीटर, एक बटा नाइन मीटर। अच्छा सवाल था ये। नेक्स्ट देखिए, Earth has a mass nine times the radius of nine times. If Earth has a mass nine times and radius twice, किसी प्लेनेट का रेडियस से डबल है और mass nine times Earth. Earth has a mass nine times and radius twice that of planet P. The v बटा three root x meter per second will be the minimum velocity required to rocket to pull out of the gravitational field. ठीक है, ये एस्केप वेलोसिटी की बात चल रही है तो पहले एस्केप वेलोसिटी हम समझ लेते हैं, उससे पहले तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल समझते हैं। ग्रेविटेशनल पोटेंशियल क्या होता है, तो याद रखिएगा gravitational, gravitational potential attractive force की वजह से आता है, इसलिए निगेटिव होता है। जैसे एम मास के ग्रेविटेशनल पोटेंशियल आर डिस्टेंस पर देखेंगे ना, तो ये होता है minus G M by R, simple small R. तो वी और आर का ग्राफ रेक्टेंगुलर हाइपरबोलिक बनता है, मॉड भी हो तो। सिंपल, सिंपल we और आर का ग्राफ बनाएंगे तो कुछ इस तरह का बनेगा, क्योंकि पोटेंशियल निगेटिव आता है। Potential I is equal to minus D V by D R होता है बेटा। पोटेंशियल क्या होता है, I is equal to, जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड होता है ई बराबर minus D V by D R, I is equal to minus D V by D होता है। V is equal to होता है U by M. Gravitational potential is gravitational potential per unit mass. U को हम V इंटू एम भी लिख सकते हैं। तो इसका यूनिट क्या होगा, वी का, वी का यूनिट क्या होगा, वी का यूनिट यहीं से निकाल सकते हो। ये होता है न्यूटन पर केजी, तो ये होगा न्यूटन मीटर पर केजी, यही तो आएगा न्यूटन मीटर पर केजी या जूल पर केजी, जूल पर केजी। सर जूल पर केजी कैसे? सर इससे देखो वी एल, इसका वोल्ट मत बोल देना, ये ग्रेविटेशनल पोटेंशियल है, ये joule by KG, joule per KG, U by M, joule per KG क्या है बेटा ये जूल पर केजी। अब यहाँ देखो न्यूटन इंटू मीटर भी तो एनर्जी हो गया, तो ये एनर्जी पर केजी, जूल पर केजी। क्लियर है क्या? क्लियर है क्या? जूल पर केजी, जूल पर केजी, बोलो हाँ कि ना, जूल पर केजी बोलो, जूल पर केजी, जूल पर केजी, पर केजी, जूल पर केजी। <laughs> ठीक है। अच्छा, कई बार तुमसे पूछेगा कि मान लो ये ओरिजिन है जीरो कॉमा जीरो, यहाँ पे M M M M M, एक कॉमा जीरो पे, दो कॉमा जीरो पे, चार कॉमा जीरो पे, आठ कॉमा जीरो पे, वहाँ पे पोटेंशियल बताओ, तो निकाल लोगे तो बहुत ईजी है। अच्छा एक सवाल यहाँ पे पूछे थे, एम और नाइन एम दो मास है और दोनों के बीच में डिस्टेंस बेटा आर है, वहाँ पे पोटेंशियल बताओ जहाँ पे ग्रेविटेशनल फील्ड जीरो है, कहीं ना कहीं तो फील्ड जीरो होगा, हाँ सर, तो वहाँ पे पोटेंशियल की वैल्यू बताओ, तो क्या करोगे? तो बहुत आसान है। क्या आसान है? सबसे पहले तो डिस्टेंस निकालो जहाँ पे पोटेंशियल जीरो है। एक्स बराबर हो जाएगा आर बटा ये नौ गुना है तो root nine plus one, root root n plus one ना, रूट नाइन प्लस वन, तो रूट नाइन हो गया तीन प्लस एक चार, मतलब R by four, R by four. तो आर बाई फोर वो डिस्टेंस है जहाँ पे छोटे वाले मास से इंटेंसिटी जीरो है। वहाँ पे पोटेंशियल क्या होता है, we is equal to होगा minus G M divided by यहाँ से R by four, R by four minus nine M से ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, R minus R by four, three R by four, तो G nine M divided by three R by four, ये चार ऊपर तो minus G M four by R, sorry sorry यार, ये तीन चार ऊपर चार तीन बारह, बारह जी एम बाई आर, तो आर एल सी एम ले लो, बारह माइनस चार सोलह जी एम बाई आर, कुछ ऐसा आएगा। कैलकुलेशन मिस्टेक है तो you can check, calculation mistake है तो यू कैन चेक, ठीक है। तो इस तरह के सवाल पूछे जाते हैं। अब आ गया कि हॉलो स्फीयर का ग्रेविटेशनल पोटेंशियल क्या होगा, तो ध्यान सुनना, अगर मैं हॉलो स्फीयर की बात करता हूँ, जिस तरीके से इलेक्ट्रिक पोटेंशियल हॉलो स्फीयर के अंदर कांस्टेंट होता है, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल भी कांस्टेंट होता है। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का वैल्यू हॉलो स्फीयर के अंदर बताओ तो क्या होगा, तो पोटेंशियल इनसाइड होता है कि प्लस चार्ज है तो K Q by small capital R, जितना सरफेस होगा उतना हर जगह हर जगह होगा। ग्रेविटेशनल पोटेंशियल होगा minus G M by capital R. ये कहाँ है? अंदर में, हर जगह पे पोटेंशियल, अंदर में, सेंटर पे, इनसाइड हर जगह पे पोटेंशियल इतना ही होगा। और सरफेस पर भी पोटेंशियल इतना ही होगा, minus G M by capital R. Centre से स्मॉल आर डिस्टेंस पे बाहर कहीं पे जाके देखोगे तो minus G M by small R. इसका ग्राफ बनाओगे पोटेंशियल के मॉड का तो कांस्टेंट होगा सेंटर से सरफेस तक, उसके बाद रेक्टेंगुलर हाइपरबोलिक होगा। सिंपल पोटेंशियल वर्सेस डिस्टेंस का कराओगे तो ऐसा और और ऐसा होगा, बस खत्म। सॉलिड स्फीयर का क्या होगा? सॉलिड स्फीयर का ग्रेविटेशनल पोटेंशियल बाहर में कहीं जाके देखते हो तो यही होगा minus G M by small R, जैसा यहाँ लिखा है आउटसाइड में। हॉलो स्फीयर के बाहर जाके देखो तो हॉलो स्फीयर के मास को सेंटर पे मानोगे, सॉलिड स्फीयर के बाहर जाके देखोगे तो सॉलिड स्फीयर के मास को भी सेंटर पे मानोगे। सरफेस पे एज you know, surface पे as you know G M by capital R. कहीं अंदर में जो पोटेंशियल होता है स्मॉल आर पे अंदर में, वो होता है Minus G M three R square minus small R square by two capital R cube. Distance का स्क्वायर डिस्टेंस का क्यूब, तो नीचे डिस्टेंस बन गया। और सुनो, अगर मैं स्मॉल आर को कैपिटल आर लिख दूं तो मैं सरफेस पर पहुंचूंगा। हाँ सर, सरफेस पे स्मॉल आर को कैपिटल आर लिखोगे तो capital R capital R square, तो R square three R square में से आर स्क्वायर जाएगा two R square, two R square से टू आर क्यूब कटेगा टू से टू आर क्यूब से आर क्यूब, तो minus G M by R आ गया। सर मजा आ गया। सेंटर पे निकालोगे तो स्मॉल आर तुम्हारा जीरो हो जाएगा, एकदम सेंटर पे, सेंटर से डिस्टेंस मेजर कर रहा है। अगर स्मॉल आर जीरो रख दिया तो ये जीरो, तो थ्री आर क्यूब और टू आर क्यूब, तो three by two R square से आर क्यूब कटेगा तो three by two minus sign के साथ जी एम बाई आर, और जी एम बाई आर तुम्हारा सरफेस का पोटेंशियल है, तो सेंटर का पोटेंशियल होता है minus three by two times of surface का पोटेंशियल। और इसका ग्राफ अगर बनाओगे मॉड we के साथ तो पहले पैराबोलिक बनेगा फिर रेक्टेंगुलर हाइपरबोलिक बनेगा, अंदर और बाहर नेचर अलग हो जाएगा। पढ़ा है ये? Yes sir. Gravitational potential energy क्या होता है? तो gravitational potential energy, gravitational potential potential energy की अगर आप बात करते हैं तो ये होता है ग्रेविटेशनल पोटेंशियल किसी पॉइंट का, वहां पे एम मास से मल्टीप्लाई, उसका ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगा। या टू मास पेयर के लिए ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी डिफाइन करते हो, दोनों मास के बीच में डिस्टेंस are है, होता है यू बराबर minus G M one M two बटा आर विथ निगेटिव साइन। और इन दोनों में कोई फर्क नहीं है, सेम है, एग्जैक्टली सेम है। बताओ कैसे, एक लाइन तो लिख सकते हो ना भाई मेरे, बताओ कैसे ये दोनों सेम है। तो ये दोनों सेम इस वजह से हैं कि यहां के वजह से अगर मैं पोटेंशियल इस पर लिखता हूं तो क्या होगा, तो minus G M one by R, minus G M one by R में एम टू से मल्टीप्लाई कर दे, minus G M one by R से एम टू से मल्टीप्लाई कर दे, सही है सर। अर्थ मास सिस्टम का अगर मैं लिखूं, अर्थ मास सिस्टम का मान लो अर्थ है, कैपिटल आर डिस्टेंस है, रेडियस है, अब यहाँ पे कोई एम मास रखा है इसके सरफेस पे, तो पोटेंशियल एनर्जी क्या हो जाएगी, minus G capital M small M by capital R on surface. Surface पर अर्थ मास सिस्टम का ये पोटेंशियल एनर्जी होगा। सर यहाँ से अगर एच हाइट ऊपर मैं यहाँ पे एम मास को रख देता हूँ उठा के, इस पॉइंट पे पोटेंशियल एनर्जी क्या होगा, तो एच हाइट पे जो पोटेंशियल एनर्जी होगा minus G capital M small M बटा R plus H. Change in potential energy होता है एच हाइट पर जाने से। ये बड़ा फेमस फार्मूला है NEET में, अल्टरनेट ईयर इस पे सवाल आया है। M G H divided by one plus H by R, ये सॉल्व करके चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी अगर अर्थ सरफेस से एच हाइट पे जाते हैं तो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी। अब यहाँ पे तुमसे पोटेंशियल एनर्जी बोलेगा कि बताओ इक्विलैटरल ट्रायंगल है भाई, एम एम और एम, इसका पोटेंशियल एनर्जी लिखो। पता है क्या लिखोगे, यू बराबर इस इसका पेयर, इस इसका पेयर, इस इसका pair, minus three G M square by A, तीन पेयर बनेंगे, तीन टर्म बनेगा। Number of term potential energy के होते हैं N into N minus one by two, जहां पे एन है नंबर ऑफ मासेस। इसमें चार मासेस है तो निकालो कितने टर्म होंगे, छह टर्म होंगे, एक पेयर, दो पेयर, तीन पेयर, चार पेयर, पांच पेयर, इसका इसके साथ छठा पेयर। क्लियर है क्या?
क्लियर है क्या? तो बहुत आसान है। अब देखो, मान लो अर्थ सरफेस है, इसका मास है एम, रेडियस है आर, यहाँ पे स्मॉल एम मास को कितनी वेलोसिटी से मैं फेंकूं कि वो अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड से निकल जाए और बाहर इन्फिनिटी पे पहुंच जाए। कहाँ पहुंच जाए? इन्फिनिटी पे। इन्फिनिटी पे पहुंच के इसकी स्पीड जीरो भी हो जाए हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन इन्फिनिटी पे जस्ट इसके gravitation, ग्रेविटेशनल फील्ड को एस्केप आउट कर जाए। तो हम लगाएंगे simple C O M E, conservation of mechanical energy. यहाँ पे अर्थ सरफेस पर जब ये था उस इंस्टेंट पे इसकी पोटेंशियल कितनी है, उसी इंस्टेंट पे इसकी पोटेंशियल है minus G capital M small M by R, earth के सरफेस पर इसकी पोटेंशियल है। और वहीं पे इसकी काइनेटिक क्या हो जाएगी, प्लस हाफ एम वी ई का होल स्क्वायर, ये काइनेटिक एनर्जी उसको मैंने दिया, बराबर इन्फिनिटी पे पोटेंशियल जीरो और ग्रेविटेशनल, अ, काइनेटिक भी जीरो। कई बार तुमसे सवाल पूछेगा कि अर्थ सरफेस पे कोई ऑब्जेक्ट रखा है, उसकी मैं टोटल मैकेनिकल एनर्जी कितना दे दूं। सवाल सुनना, total mechanical energy given to the object, total mechanical energy given to object to escape, to escape तो बोलना जीरो। उसकी मैकेनिकल एनर्जी जो मिलती है वो पोटेंशियल काइनेटिक मिला के मिलती है, और यहाँ पे जितना मैकेनिकल है इन्फिनिटी पे उतनी मैकेनिकल है, तो यहाँ पे मैकेनिकल एक्चुअल में कितना मिला तो दोनों का सम जीरो ही तो आ रहा है। अच्छा, एनर्जी गिवन डायरेक्ट पूछे अगर तुमसे, एनर्जी गिवन पूछे कितना है, तो जितनी उसकी पोटेंशियल निगेटिव में है ना उतनी ही एनर्जी हमने दी है, ताकि टोटल एनर्जी मिलके जीरो हो जाए। सर ये कैसे पता चला? देख यहाँ पे काइनेटिक प्लस पोटेंशियल का सम, इन्फिनिटी पे काइनेटिक प्लस पोटेंशियल का सम, ये तूने एनर्जी एक्स्ट्रा दिया है अर्थ सरफेस पे होने की वजह से उसके पास इतनी निगेटिव पोटेंशियल थी, इसको उधर ले जा, G capital M small M बटा रहेगा, इतनी ये जो उधर चला गया तो इतनी एनर्जी तूने दिया है ताकि वो एस्केप कर जाए। ठीक है, स्मॉल एम से स्मॉल एम कटेगा, टू वहां चला जाएगा, एस्केप वेलोसिटी आएगा root under two G capital M by R. ये सिंपल है, अर्थ के सरफेस से इतनी एस्केप वेलोसिटी आती है, कितना आसान है। Escape velocity inversely proportional radius. इसी में अगर मैं जी एम को जी नॉट आर स्क्वायर रख दूं, G naught R square, R square से आर कटेगा, root under two G R आ गया। और इसी को अगर मैं डेंसिटी के टर्म्स में रखूं, है ना, जी की वैल्यू रख दो फोर बाई थ्री, तो चार दून, फोर बाई थ्री, चार दून आठ, eight by three G pi rho R, और आर पहले से आर स्क्वायर, तो यहाँ से रूट रो इंटू आर के प्रोपोर्शनल आ जाएगा। तो अगर मैं किसी प्लेनेट का मास कांस्टेंट रखूं और उस पर एस्केप वेलोसिटी और रेडियस में रिलेशन देखूं तो इनवर्सली प्रोपोर्शनल रेडियस है। अगर मैं किसी प्लेनेट का डेंसिटी कांस्टेंट रख के उसके रेडियस को चेंज करूं तो acceleration due to gravity radius के प्रोपोर्शनल आएगा। क्लियर है ये बात? और इस पे एन नंबर ऑफ सवाल पूछे जाते हैं, वो देखते हैं। If the earth has mass, earth has mass 9 times as the radius of, uh, sorry, if earth has mass 9 times and radius twice, earth has mass, earth has mass 9 times of mass of planet, यही है। Earth has mass 9 times and our radius twice, 2 times of radius of planet, twice that of planet. Then v by 3 root x meter per second will be the minimum velocity required by the rocket to pull off the gravitational force of P. V is the escape velocity on Earth. सुनो अब ध्यान से, जो वेलोसिटी है एस्केप वेलोसिटी प्लेनेट पर v डैश वो दे दिया है एस्केप वेलोसिटी ऑन अर्थ बटा थ्री रूट एक्स। प्लेनेट पे जो एस्केप वेलोसिटी होती है वो कितनी होती है, तो मास और तुमको रेडियस के टर्म्स में लिखना है। तो ये हो जाएगा root under two g, mass हो जाएगा 9 टाइम्स ऑफ मास ऑफ, अच्छा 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 एक minute, root under two g, mass of planet क्या होगा, मास ऑफ अर्थ बटा 9, और नीचे रेडियस ऑफ प्लेनेट क्या होगा, radius of earth by 2, ऐसा कुछ आएगा। ठीक है भाई, कोई दिक्कत नहीं है। अब अब टू जी एम ई बटा आर, ये वी है तो ये वी ई से ये वाला टर्म कट जाएगा, तो ये बचेगा ऊपर में टू बटा नाइन, ये तुम्हारा टर्म आएगा। ठीक है, तो इसको इसके बराबर रखोगे, root x by three is equal to root two बटा रूट नाइन बाहर आ जाएगा तीन, तीन से तीन कटेगा, रूट एक्स बराबर रूट टू, तो एक्स बराबर टू आ रहा है। भाई साहब क्या घुमा के सवाल बनाए, मेहनत लगती है भाई, क्या घुमा के सवाल बनाए, बढ़िया बढ़िया जोरदार। अच्छा नहीं समझ में आया, हो सकता है ना आया हो, हो सकता है ना आया हो ना, ऐसा तो है नहीं कि तुमको सब समझ में आ जाए, हो सकता है ना आया, कोई बात नहीं। एक काम करो, खुद करो, समझो, लिखो, जो लिखा है वो तुम अपने तरीके से करो, सवाल पढ़ो। एस्केप वेलोसिटी अर्थ सरफेस पर होता है root under two G M by R के टर्म्स में, और किसी प्लेनेट पर एस्केप वेलोसिटी होगा root under two g mass of planet बटा रेडियस ऑफ प्लेनेट। रिलेशन दिया हुआ है, लिखो। ये एस्केप वेलोसिटी पूरा है प्लेनेट पे जो कि v by three root x है, करो, you can do it, definitely you can do it. If v is the gravitational potential due to sphere of uniform density on its surface, ठीक है, सरफेस पे पोटेंशियल v है, then its potential at the center of three by two v, ये तो हमने अभी देखा। सरफेस पर जो पोटेंशियल होती है वो थी minus G M by R, centre पर जो पोटेंशियल होती है minus three by two G M by R, इसको हम v बोल सकते हैं, तो थ्री बाई टू भी आ जाएगा। सही है भाई, ये ऐसे सवाल आते हैं NEET में, देख लो। Earth has atmosphere where moon does not have atmosphere, ये जनरल नॉलेज पूछ रहा है, सही है। Escape velocity on the moon is very small as compare to the earth.
In the light of the above statement choose the correct, तो ये भी सही है वैसे, लेकिन एटमॉस्फेयर की वजह से नहीं, डेंसिटी और मास की वजह से होता है। करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है, दोनों सही है बट करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। बॉडी हैज मास एम, देखो सवाल समझना, a body has mass M taken from the earth surface to the height h equal to, equal to twice of the radius of earth, twice of the radius of earth. The increase in potential energy will be <laughs> NEET में अल्टरनेट ईयर, मैंने फॉर्मूला बताते समय बताया, NEET में अल्टरनेट ईयर इससे सवाल पूछा है भाई। स्क्रीन पॉज करके एक बार करो तो जरा जल्दी, और कर दिया तो बोल देना जेई को फोड़ दिया, रगड़ दिया, मार दिया। देखो change in potential energy, change in potential energy M G H divided by one plus H by R. तो एम जी तो रहने दो, एच को क्या बोला है two R E, two R E, one plus H को बोला है two R E but R E, R E से आर ई कट गया, तो आ जाएगा two M G R E divided by two और एक तीन, तीन, दो बटा तीन, दो बटा तीन एम जी आर ई। बोलो समझ में आया कि नहीं आया? Object is allowed to fall from a radius R, fall from a height R. Object is allowed to fall from the height R above the earth, where R is the radius of earth. Its velocity when it strike the earth surface, ignoring the air resistance. सुन, ये root under two G H मत लगा दियो। आ, यहाँ पे जो हाइट है वो आर के अर्थ के रेडियस के बराबर हाइट से छोड़ा है, वहाँ पे तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी बहुत कम होगा, कांस्टेंट एक्सेलरेशन तो है नहीं। तो सर कैसे करेंगे, यहाँ से छोड़ा, रिलीज किया, और ये अर्थ का रेडियस है, इसके सेंटर से सरफेस का डिस्टेंस, हाइट हमेशा सरफेस से लेते हैं। तो <clears throat> यहाँ से जब रिलीज करोगे, ऐसे सवाल आते हैं बेटा कर लो, जब रिलीज करेंगे तो इसकी काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, जीरो, और पोटेंशियल क्या होगी, minus G capital M M, और आप सेंटर से डिस्टेंस लेते हैं सॉलिड स्फीयर के लिए, हाइट सरफेस से दिया हुआ नहीं, लेकिन हमें सेंटर से आर और आर टू आर लेंगे बराबर। यहाँ पे इसकी काइनेटिक हो जाएगी हाफ एम बी स्क्वायर, पहुंचाइए स्मॉल एम इसका मास, और सरफेस पर पोटेंशियल होगा minus G capital M small M by R. ये हुई ना बात। अब यहाँ से स्पीड निकाल दो, तुरंत आ जाएगा। और सर स्मॉल जी कहाँ से आएगा, तो हम जानते हैं जी कैपिटल एम को लिख सकते हैं जी आर स्क्वायर, ये मैंने बता दिया है तुम्हें। जी एम को जी आर स्क्वायर लिख सकते हो कहीं भी किसी भी समय पे। अब यहाँ से वी निकालो, ये तेरा होमवर्क है। स्लाइड क्या है ये, स्लाइड 37, ये चाचा तुम्हारा होमवर्क है, अच्छे से करियो चाचा, ये तुम्हारा होमवर्क है, अच्छे से करना। अब यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट केस आता है कि अगर एस्केप वेलोसिटी मैंने, sorry given velocity, given velocity मैंने एस्केप वेलोसिटी के बराबर दी है तो, तो एस्केप कर जाएगा, हाँ सर एस्केप कर जाएगा। इसका पाथ हाइपरबोलिक होता है ना, ना पैराबोलिक होता है, अगर आपने एस्केप गिवन वेलोसिटी ज्यादा दी एस्केप वेलोसिटी से तो हाइपरबोलिक होता है। यहाँ पे मैकेनिकल एनर्जी तुम्हारा पॉजिटिव आएगा, क्यों? क्योंकि तूने काइनेटिक उसके निगेटिव जितनी पोटेंशियल उससे भी ज्यादा दे दी, तो इन्फिनिटी पे जाके घूमता रहेगा ना, तो फिर मैकेनिकल एनर्जी तुम्हारी पॉजिटिव आएगी। अगर तूने काइनेटिक एस्केप वेलोसिटी के बराबर वेलोसिटी दिया है तो मैकेनिकल एनर्जी क्या होगी, जीरो होगी। अगर तुम्हारा जो गिवन वेलोसिटी है, ये वीई है बेटा, सॉरी, एस्केप वेलोसिटी से कम दी है लेकिन ऑर्बिटल वेलोसिटी से ज़्यादा दी है, तो ये इलिप्टिकल पाथ होता है। क्या होता है? इलिप्टिकल पाथ होता है, इलिप्स पे ऐसे चला जाएगा। अगर तूने गिवन वेलोसिटी ऑर्बिटल वेलोसिटी के बराबर दिया तो सर्कुलर पाथ होता है। यहाँ पे सब में बाउंडेड होगा, मैकेनिकल एनर्जी लेस देन जीरो आएगा, मतलब मैकेनिकल एनर्जी निगेटिव होगा ना तभी वो बाउंडेड रहेगा। अच्छा, अगर तूने गिवन वेलोसिटी ऑर्बिटल वेलोसिटी से कम दी है तो इलिप्टिकल पाथ होगा। अगर तूने गिवन वेलोसिटी बहुत बहुत कम दिया है ऑर्बिटल वेलोसिटी से तो ये पैराबोलिक पाथ होगा। ये पाथ होता है, ये पाथ का पहला कि अगर गिवन वेलोसिटी एस्केप से ज़्यादा है तो हाइपरबोलिक, गिवन वेलोसिटी एस्केप के बराबर है तो पैराबोला, फिर elliptical, circular, elliptical, parabolic. Parabolic path ही तो होता है ये प्रोजेक्टाइल पाथ, यही तो है प्रोजेक्टाइल पाथ। गिवन वेलोसिटी तुम्हारा बहुत कम है। अच्छा, लेकिन अगर तुम अर्थ सरफेस ऐसे देते हो ना वेलोसिटी, तब की बात है ये। हालांकि escape velocity direction of projection पे और ऑब्जेक्ट के मास पे डिपेंड नहीं करता, बट अगर तुमने ऐसे फेंका है ऑब्जेक्ट को और तुम्हारी जो गिवन वेलोसिटी है ज्यादा है एस्केप वेलोसिटी से, तो इन्फिनिटी पर जाके इंटरस्टेलर स्पेस में, इंटरस्टेलर स्पेस में वो रेस्ट पे नहीं रहेगा, क्योंकि गिवन वेलोसिटी एस्केप से तूने ज्यादा दिया है। तो वहां पे जो उसकी वेलोसिटी होगी इंटरस्टेलर स्पेस में होगा रूट अंडर गिवन वेलोसिटी का whole square minus escape velocity का होल स्क्वायर। इसमें एन टाइम सवाल पूछे, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर तूने गिवन वेलोसिटी, गिवन वेलोसिटी कम दिया है एस्केप से और ऐसे परपेंडिकुलर दिया है, तो वो कहीं एच हाइट पर जाके रुक के वापस आ जाएगा, तो हाइट कितनी होगी, एच इज इक्वल टू होगी आर बटा वी गिवन ज्यादा है बटा वी एस्केप कम है, इसका होल स्क्वायर माइनस वन। ये फॉर्मूला। मजा आ गया ना, ना गलत गलत हो गया, क्योंकि तेरा एस्केप ज्यादा है तो डिनोमिनेटर ज्यादा तो निगेटिव आ जाएगा, गलत है, एस्केप ऊपर वी एस्केप का होल स्क्वायर बटा घी वी गिवन का होल स्क्वायर माइनस वन, ये फॉर्मूला नहीं आया समझ में, बताता हूँ बेटा, बताता हूँ। इसे सोच, इसे सोच कि जो हाइट है लेफ्ट हैंड साइड में डिस्टेंस है तो राइट हैंड साइड में डिस्टेंस आना चाहिए, तो हाइट को आर के कंपेयर में किया, डिस्टेंस डिस्टेंस हो गया, ठीक है। तो अब डायमेंशन मैच कर गया तो अब वेलोसिटी आएगा लेकिन उसका डायमेंशन नहीं आना चाहिए, तो डिवाइड किया। और एस्केप वेलोसिटी तेरी ज्यादा है, गिवन कम है, एस्केप के बराबर दोगे तो भाग जाएगा, एस्केप से कम दिया है तूने, गिवन एस्केप से कम दिया तभी तो रुक के नीचे आएगा, तो एस्केप ज्यादा गिवन कम, तो ये एक से बड़ा है, एक से बड़े में से एक घटाओगे तो पॉजिटिव है।
मतलब मैं कह रहा हूं कि h बराबर r डिवाइडेड बाई एस्केप ज्यादा है तो v escape का होल स्क्वायर बटा v गिवन का होल स्क्वायर माइनस वन, ये आंसर आएगा, <coughs> ये आंसर आएगा। क्लियर है? तो अगर ज्यादा दे दिया स्पीड तो इंटरस्टेलर स्पीड क्या होगा, और कम दिया तो हाइट अटेंड क्या होगा। ये बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Body is projected vertically, body is projected vertically upward from the surface of earth with a velocity equal to one third of escape velocity. लो चाचा, <laughs> then maximum height attained by the particle is. NEET में आए, जेई में आए, हर साल आए। H is equal to R बटा एस्केप वेलोसिटी बटा one third of escape velocity V E by three का होल स्क्वायर माइनस वन। ये इससे कट जाएगा, वन बाई थ्री, थ्री ऊपर जाएगा, थ्री का होल स्क्वायर नौ, नौ में से एक घटाते आठ, चौंसठ सौ बटा आठ, आठ ही चौंसठ, आठ सौ किलोमीटर। पता मजा आ गया कि ना। एक लाइन में जेई का सवाल रगड़ दिया, एक लाइन में जेई का सवाल बेटा रगड़ दिया, एक लाइन में। The escape velocity, the escape velocity of the planet A and B are same, but A and B are of unequal masses. हाँ भाई, escape velocity of A and B are same, but A and B are of unequal masses. The product of their mass and radius must be m1 r1. मतलब ये ऐसा हो सकता है क्या? हो सकता है। रीजन उसका लिखा है कि product of their masses and radius must be m1 r1 बराबर m2 r2। चेक कर भाई, एस्केप वेलोसिटी तूने क्या पढ़ा, root under two G M by R, तो ये m one r one two G M two by r two. Escape velocity same के लिए एम वन आर वन बराबर एम टू आर टू होता तो हो जाता, ये गलत है। तो एस्केप वेलोसिटी बराबर हो सकता है, two escape velocity of A and B are same but A and B are of the unequal masses. Unequal masses भी हो सकता है, जब जिसका मास ज्यादा है उसका रेडियस भी ज्यादा हो, मास ज्यादा है रेडियस भी ज्यादा हो, है ना। लेकिन ये स्टेटमेंट कैसे जस्टिफाइड है, मतलब इसको तुम सही भी कैसे बोल सकते हो? Escape velocity of the planet A and B are same but A and B are of unequal masses and unequal radius हो सकता है केस, लेकिन लिखना पड़ता है ना, रीजन तो गलत है मेरे हिसाब से, दोनों ही गलत है। अब तक कई बार सवाल ना समझ में आए तो ऑप्शन से डिसाइड करते हैं कि क्या होना चाहिए। ऑप्शन क्या कह रहा है, A is correct but R is not correct. अच्छा तो ये हो सकता है। अच्छा A is not correct but R, R तो कभी करेक्ट है ही नहीं, आर तो करेक्ट है ही नहीं। ए एंड आर करेक्ट नहीं, दोनों आर करेक्ट नहीं है। ए एंड आर करेक्ट बट तो तुम्हारा ए हो गया। भाई बेस्ट पॉसिबल चार में से क्या दोगे, तो ऑप्शंस अलग तरीके से बनाया ना इसमें, नहीं समझे, दोनों गलत का ऑप्शन ही नहीं है, तो अब क्या करोगे बोलो। और आर तो तुम्हारा सही नहीं है, इस केस में तो नहीं होता है। तो देखो A is R is correct नहीं होगा, A and both are correct नहीं होगा, बोथ आर करेक्ट नहीं होगा, तो उस केस में बेस्ट पॉसिबल तुम्हारा ये चला जाएगा। बहुत बढ़िया बेटा, जब सवाल में ना समझ में आए तो ऑप्शन से चेक करो, सवाल में ना समझ में आए तो ऑप्शन से चेक करो। चलो स्क्रीन पॉज करके इसको अटेम्प्ट करो चाचा, स्क्रीन पॉज करके इसको अटेम्प्ट करिए अच्छे से, ईमानदारी से।
स्क्रीन पॉज करके इसको आराम ईमानदारी से अटेम्प्ट करिए। Inside the uniform spherical shell, inside the uniform spherical shell, shell मतलब हॉलो स्फीयर, सेल मतलब hollow sphere, the gravitational field is zero, सही है। ग्रेविटेशनल पोटेंशियल इज जीरो, गलत है। जीरो हो सकता है, रेफरेंस पर डिपेंड करता है, देख लेंगे बाद में। Gravitation field is same everywhere, ना ना सेम एवरीवेयर नहीं है। ग्रेविटेशनल पोटेंशियल सेम एवरीवेयर, ये सही है। ऑल ऑफ द अबव, तुम्हारा ए और डी जाना चाहिए, ए और डी नहीं है, नहीं है। Choose the most appropriate answer from the option given. एक minute, the gravitational field is zero, तो फील्ड तो जीरो ही होता है सेल के अंदर, फील्ड तो जीरो ही होता है। ग्रेविटेशनल पोटेंशियल, हाँ, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल इज जीरो नहीं, gravitational field is same everywhere, नहीं भाई एक minute, gravitational field is same everywhere ये भी सही है रे सर, कैसे सही है? अब भाई ग्रेविटेशनल फील्ड जीरो होता है, कहाँ जीरो होता है? हर जगह जीरो होता है, तो सेम ही हो गया ना, हर जगह zero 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 same, तो कह सकते हैं मोस्ट अप्रोप्रिएट में कह सकते हैं। Gravitational potential is same everywhere, gravitational potential की वैल्यू सेम एवरीवेयर होता है। तो देखो तो A C D, A C D, A C D only, हर जगह जीरो होना भी तो कह सकते हो ना कि सेम है, हर जगह सेम है। Choose the incorrect statement from the following. Incorrect मतलब गलत पूछा है। The speed of the satellite in a given circular orbit remains constant. अभी इस ऑर्बिटल वेलोसिटी पढ़ेंगे अभी अपन, तो फिर करते हैं ऑर्बिटल वेलोसिटी समझते हैं थोड़ा सा क्या होता है orbital velocity. Orbital velocity and satellite motion, orbital velocity and satellite motion समझते हैं। यार आजकल तबीयत बहुत कम हो रहा है। Orbital velocity and satellite motion समझते हैं। देखो भाई ऐसा है, ये है अर्थ, ठीक है, ये है अर्थ। मान लो कि ये प्लेनेट है, इसके प्लेनेट के चारों तरफ कोई एक आर्टिफिशियल सैटेलाइट है जो इसके सरफेस से एच हाइट पे घूम रही है। इसको घुमाने के लिए जो फोर्स चाहिए, और सैटेलाइट की बात करता है तो सैटेलाइट ऑर्बिटल वेलोसिटी से चलेगा सर्कुलर पाथ। जो इलिप्टिकल पाथ की बात की गई है ना केपलर्स लॉ में, वो प्लेनेट के लिए की गई है। मतलब सन के अबाउट जो प्लेनेट घूमते हैं वो सारे इलिप्टिकल पाथ पे घूमते हैं। सैटेलाइट सारे इलिप्टिकल पाथ पे घूमेंगे जरूरी नहीं है, ठीक है ना। हाँ, प्लेनेट सारे इलिप्टिकल पाथ में ही घूमते हैं, प्लेनेट सारे इलिप्टिकल पाथ में ही घूमते हैं। प्लेनेट सारे कहाँ घूमते हैं? इलिप्टिकल पाथ में ही घूमते हैं। तो मान लीजिए कि वी नॉट वेलोसिटी से चल रहा है बेटा, ये वी नॉट वेलोसिटी से चल रहा है। किससे चल रहा है? ये चल रहा है आपका वी नॉट वेलोसिटी से, वी नॉट वेलोसिटी। तो जो अर्थ है उसका सारा मास यहाँ मानोगे, इससे कितने डिस्टेंस पे? आर प्लस एच डिस्टेंस पे स्मॉल आर्म है। तो सेंटर की तरफ इस पर जो फोर्स लगेगा वो लगेगा G capital M small M बटा आर प्लस एच का होल स्क्वायर, अर्थ के सेंटर। और अर्थ के सेंटर के रिस्पेक्ट में सर्कुलर पाथ में घूमेगा तो आप कह सकते हो M We not का स्क्वायर बटा R plus H, M V square by R, radius तो आर प्लस एच के बराबर है। या तो रेडियस को तुम स्मॉल आर लिख लेते, कई बार कई आर्टिकल में कई बुक में लिखे हैं स्मॉल आर लिखे, या तुम सरफेस से अगर एच हाइट मेजर कर रहे हो तो सेंटर से डिस्टेंस हो जाएगा आर प्लस एच। यहां से ये वाला टर्म इससे काटेगा तो आर प्लस एच बचेगा, एम से स्मॉल एम कटेगा तो वी नॉट का होल स्क्वायर बराबर ये था, तो वी नॉट बराबर रूट जी एम बटा आर प्लस एच। अर्थ के जस्ट सरफेस पे अगर बात करोगे एच टेंड्स टू जीरो है तो ये हो जाएगा orbital velocity root under G M by R. अब देखो root under G M by R orbital velocity है, ठीक है। एस्केप क्या होता है सर? एस्केप होता है root under two G M by R, ठीक है सर। तो रूट टू को अलग रहने दो और बचा हुआ है root G M by R को वी नॉट कह सकते हो। एग्जैक्टली जो ऑर्बिटल वेलोसिटी होती है एस्केप वेलोसिटी से रूट टू टाइम्स होती है। जो ऑर्बिटल वेलोसिटी होती है क्या होती है बेटा? ऑर्बिटल वेलोसिटी होती है वो एस्केप वेलोसिटी का रूट टू टाइम्स होता है। सर एकदम सही बात कह लो गुरु, सही बात कह लो हो गुरु, सही बात कह लो। ऑर्बिटल वेलोसिटी क्या होती है, एस्केप वेलोसिटी क्या होती है? Root two times of orbital velocity. Root two times मतलब फोर, वन पॉइंट फोर वन, मतलब अगर मैं ऑर्बिटल वेलोसिटी को 41% बढ़ा दूं या 41.41 टाइम्स बढ़ा दूं या 41% बढ़ा दूं तो ये सैटेलाइट एस्केप कर जाएगा। ये सैटेलाइट क्या कर जाएगा? एस्केप कर जाएगा, मतलब यहां से भाग के कहीं बाहर निकल जाएगा। क्या कर जाएगा? एस्केप कर जाएगा। Escape velocity 1.41 of orbital, escape कर जाएगा, निकल जाएगा भाई साहब, निकल जाएगा, एस्केप कर जाएगा। क्या कर जाएगा? एस्केप कर जाएगा। क्लियर है क्या ये बात? सर समझ गया, ये बात तो समझ में आया। पहली बात तो ये है कि समझ में आया, एस्केप कर जाएगा। क्या कर जाएगा? एस्केप कर जाएगा। चलिए अब आगे देखते हैं भाई साहब, आगे देखते हैं, आगे देखते हैं, एस्केप कर जाएगा, है ना। ऑर्बिटल वेलोसिटी हमने समझ लिया। काइनेटिक एनर्जी सैटेलाइट की कितनी होगी? तो काइनेटिक एनर्जी होगी half M V square, half M V square, तो वी नॉट ये रहा, तो ये होगा जी कैपिटल एम बटा आर प्लस एच। अच्छा, एस्केप वेलोसिटी और ऑर्बिटल वेलोसिटी हो सैटेलाइट के मास पर डिपेंड नहीं करती है, काइनेटिक एनर्जी डिपेंड करेगी। तो काइनेटिक एनर्जी कितना हो रहा है बेटा? G capital M small M बटा टू आर प्लस एच, यही तो काइनेटिक एनर्जी हो रहा है। हाँ, अगर पोटेंशियल एनर्जी लिखूं अर्थ सैटेलाइट सिस्टम का, तो अर्थ का मास कैपिटल एम, सैटेलाइट का mass small M, R plus H, तो हो जाएगा minus G capital M divided by R plus H. अगर मैं टोटल एनर्जी लिखूं तो ये सिंपल होगा K E plus U. K E plus U को ध्यान से देखोगे तो यू तुम्हारा काइनेटिक एनर्जी का दुगना है, तो नहीं समझ में आया, दो से मल्टीप्लाई दो से डिवाइड कर दो अगर तुम, तो ये वाला टर्म क्या है, तो माइनस को छोड़ के काइनेटिक है, G capital M small M बटा two R plus H, G capital M small M two R plus H. बिल्कुल सही बात कह रहा हो, बिल्कुल सही बात कहा, बिल्कुल सही बात कहा। तो total energy is nothing but kinetic energy plus potential energy. Total energy is nothing but kinetic energy plus potential energy. इन दोनों को जोड़ोगे तो बचेगा minus G M divided by two R plus H, two R plus H. ये बनेगा क्या? हाँ सर। ग्राफ अगर तुम बनाओगे, ग्राफ बनाओगे तो काइनेटिक एनर्जी तुम्हारा पॉजिटिव है और total energy and potential energy negative है, ठीक है ना। तो <clears throat> ये शायद मेड इजी में मैंने लिखा है कटप्पा, के टी पी ए, कटप्पा, मतलब काइनेटिक पहले आएगा, टोटल आएगा, फिर पोटेंशियल आएगा, ऐसे याद रख सकते हो। ये काइनेटिक है, ये टोटल है और ये पोटेंशियल है, कटप्पा। काइनेटिक हमेशा पॉजिटिव, ये टोटल और ये नीचे पोटेंशियल, पोटेंशियल की वैल्यू ज़्यादा होती है। क्या मैं ये कह सकता हूँ कि काइनेटिक एनर्जी बटा टोटल एनर्जी का जो रेशियो आएगा one is to minus one आएगा? हाँ, काइनेटिक एनर्जी और टोटल एनर्जी के मैग्नीट्यूड का जो रेशियो आएगा वन इज टू वन आएगा। काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी का जो रेशियो आएगा वन इज टू माइनस टू आएगा। Kinetic energy sorry potential energy और टोटल एनर्जी का जो रेशियो आएगा टू इज टू वन आएगा। ये सारी बातें सही है। हाँ, सिंपल सी बात तो ये है कि जो काइनेटिक एनर्जी अगर उसको मैं एक्स मानता हूँ तो पोटेंशियल एनर्जी माइनस टू एक्स है और टोटल एनर्जी माइनस एक्स है। यह कहानी है, ये कहानी है, ये कहानी। काइनेटिक एनर्जी को अगर मैं एक्स मानता हूँ, काइनेटिक एनर्जी को मैं एक्स मानता हूँ तो टोटल एनर्जी माइनस एक्स है, देखो माइनस एक्स है। काइनेटिक एनर्जी को एक्स मानता हूँ तो पोटेंशियल माइनस टू एक्स है, देखो सॉल्व भी हो गया सारा प्रॉब्लम, सारा समस्या, सब कुछ रिजॉल्व हो गया। अच्छा, जब भी कोई प्लेनेट के चारों तरफ एक सैटेलाइट घूमता है तो उसकी क्या क्या चीज़ कांस्टेंट रहती है? अगर देखें हम circular path, on circular path, not elliptical. ये किसी प्लेटनरी मोशन की बात नहीं हो रही कि सन के अबाउट प्लेनेट चल रहा है, ये एक सैटेलाइट की बात हो रही है। तो जब भी कोई सैटेलाइट सर्कुलर पाथ में घूमेगा, जब भी कोई सैटेलाइट सर्कुलर पाथ में घूमेगा तो सबसे पहले उसकी स्पीड कांस्टेंट रहेगी, वी नॉट कांस्टेंट रहेगी। वेलोसिटी वेरिएबल है, वेलोसिटी वेरिएबल है, वेलोसिटी वेरिएबल है इसलिए मोमेंटम वेरिएबल है, मोमेंटम वेरिएबल है, वेरिएबल है इसलिए rate of change in momentum with respect to time इस पर फोर्स सेंट्रीपिटल लग रहा है। लेकिन स्पीड कांस्टेंट है, अगर स्पीड कांस्टेंट है तो काइनेटिक एनर्जी कांस्टेंट है।
और काइनेटिक एनर्जी कांस्टेंट है तो वर्क जीरो, वर्क जीरो होगा तो पावर डिलीवर्ड जीरो होगा। और अगर तुम्हारा स्पीड कांस्टेंट है, एंगुलर मोमेंटम कांस्टेंट है इन मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन बोथ, टॉर्क इस पर जीरो लग रहा है, अभी तो एंगुलर मोमेंटम कांस्टेंट है, फोर्स लग रहा है इसलिए मोमेंटम वेरिएबल है, चमका कि नहीं? फोर्स लग रहा है इसलिए मोमेंटम वेरिएबल है, मोमेंटम वेरिएबल इसलिए फोर्स लग रहा है, force is not equal to zero, force लगा है लेकिन टॉर्क नहीं लगा इसलिए angular momentum conserve. Angular momentum कैसे कंजर्व है? तो कल ही पढ़ाया तुम्हें, कल ही पढ़ाया है, सिखाया है कि सेंटर के अबाउट इस पर देखें तो फोर्स इधर लग रहा है और ये इसका पोजीशन वेक्टर, तो टॉर्क जीरो, टॉर्क जीरो तो एंगुलर मोमेंटम कांस्टेंट। और एक और तरीका बताया था, देखो वी नॉट स्पीड से ऐसे चल रहा है तो मैग्नीट्यूड ऑफ एंगुलर मोमेंटम होगा एम बी आर, वो तो कांस्टेंट है ही, और डायरेक्शन एंटी क्लॉक मोशन के लिए बाहर हमेशा है, डायरेक्शन एंटी क्लॉक मोशन के लिए बाहर हमेशा है। एक सवाल इस पर बेटा ऐसा पूछा जाता है हमेशा कि gravitational force, if gravitational force is directly proportional to radius, then find, then find orbital velocity, uh, then find dependency of, dependency of orbital velocity on r. देखो, ऑर्बिटल वेलोसिटी की जब भी बात होगी तो सिंपल सी बात है कि किसी प्लेनेट को घूमने के लिए जो सेंट्रीपिटल फोर्स चाहिए M V square by R, वो ग्रेविटेशनल फोर्स के बराबर कर दो G M M by R square. अब यहाँ पे बोला है कि नहीं, ऑर्बिटल वेलोसिटी तो M V square by R चाहिए सर्कुलर पाथ पे घूमने के लिए, लेकिन वो एक ग्रेविटेशनल फोर्स दे रहा है जो आर के प्रोपोर्शनल है, तो बाकी कांस्टेंट हो जाएगा, वी नॉट का होल स्क्वायर बराबर आर का होल स्क्वायर, तो ऑर्बिटल वेलोसिटी प्रोपोर्शनल रेडियस ही आएगा, बस ये आएगा, बस खत्म। सर अगर टाइम पीरियड पूछे तो टाइम पीरियड होता है T is equal to two pi R by V, तो ये रहा आपका टू पाई आर, और ऑर्बिटल वेलोसिटी हमने पढ़ा था root under G M by small R. Sir small R क्या है? आर प्लस एच को स्मॉल are बोल देते हैं, रेडियस को। तो ये रूट मतलब रूट आर नीचे है, ऊपर जाएगा तो रूट आर से मल्टीप्लाई होगा, रूट आर और आर का पावर वन, रूट आर मतलब आर का पावर हाफ और आर का power one, three by two, तो time is proportional to R का power three by two, by two को इधर ले जाओगे T square is proportional to R cube. ये सैटेलाइट मोशन के लिए भी सही है जो केपलर्स ने प्लेटनरी मोशन के लिए दिया, ये सैटेलाइट मोशन के लिए भी सही है जो प्लेटनरी मोशन के लिए दिया था। Which of the incorrect statement for the following, incorrect statement for the following, the speed of the satellite in a given circular orbit remains constant, सही है, सर्कुलर ऑर्बिट अगर बोल दिया उसकी स्पीड कांस्टेंट रहती है। For the planet revolving around the sun, planet की बात है, केपलर्स लॉ की बात है, planet revolving around the sun in an elliptical orbit, the total energy of the planet remains constant, total energy constant रहती है। When the body falls towards the earth, the displacement of the earth towards the body is negligible, ये भी बात सही है। The linear speed of the planet revolving around the sun remains constant. Linear speed of the planet, planet की लीनियर स्पीड बदलती है, प्लैनेट की लीनियर स्पीड बदलती है, कांस्टेंट नहीं रहती। तुम्हारा आंसर जाएगा डी। सर कैसे? केपलर्स लॉ प्लेटनरी मोशन चलिए बताते हैं, केपलर्स लॉ प्लेटनरी मोशन भी आपको बताते हैं। चलिए Kepler's law of planetary motion, Kepler's law planetary motion का पहला लॉ ये कहता है कि all planet moves in a elliptical path, और planet moves on a elliptical path, elliptical path पे चलते हैं। Sun it's on one of its focus, sun एक फोकस पे रहता है। ये तुम्हारा पास वाला पॉइंट पेरेजी होता है, दूर वाला पॉइंट एपोजी होता है। ये मान लीजिए आर वन डिस्टेंस है, ये आर टू डिस्टेंस है, तो आर मिनिमम डिस्टेंस हो गया और ये आर मैक्सिमम डिस्टेंस हो गया। यहाँ पे जो स्पीड होती है वो मैक्सिमम होती है, यहाँ पे जो स्पीड होती है वो मिनिमम होती है, तो एंगुलर स्पीड बदल रहा है ना। दूसरा लॉ इसमें ये है कि इसका areal velocity d A by D T constant रहता है, जो आता है angular momentum by two M, ये कांस्टेंट रहता है। मतलब rate of change in area per second आपका कांस्टेंट रहता है। यहाँ पे एक सवाल भी NEET में पूछा गया था, दो तीन बार पूछा गया है कि सन अगर यहाँ पे है और कोई प्लेनेट यहाँ से यहाँ तक जाके टी वन टाइम में ये ए वन एरिया कवर करता है और ये सेम टाइम में सेम टाइम में सेम टाइम में ए टू एरिया कवर करता है, मतलब टाइम टी ले लो, टी टाइम में ए वन एरिया कवर करता है यहाँ पे, और यहाँ पे सेम टाइम में, यहाँ पे स्पीड ज़्यादा रहती है, डिस्टेंस कम होता है, तो ए टू एरिया कवर करता है सेम टाइम में, तो ए वन बराबर ए टू होगा, है ना। ठीक है, ठीक है। तो एंगुलर मोमेंटम को आई ओमेगा लिख सकते हैं। आप देखो टू प्लेनेट की मास तो कांस्टेंट ही होती है, तो आप कह सकते हैं एंगुलर मोमेंटम कांस्टेंट है। अगर एंगुलर मोमेंटम कांस्टेंट है, एंगुलर मोमेंटम को आई ओमेगा लिख सकते हैं। अब इसके रिस्पेक्ट में प्लेनेट पॉइंट मास जैसा, अब जैसे जैसे डिस्टेंस कम हो गया तो आई कम होगा तो ओमेगा बढ़ेगा। अब यहाँ पे डिस्टेंस कम है तो आई कम ओमेगा बढ़ेगा। अब दूर जाएगा, डिस्टेंस ज़्यादा बढ़ेगा तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया बढ़ेगा तो ओमेगा कम हो जाएगा, यहाँ पे ओमेगा कम हो जाएगा। ओमेगा वेरी करता है, स्पीड पास में ज़्यादा होता है, दूर पे कम होता है। और तीसरा है Kepler's law, T square is proportional to R, T square is proportional to R cube, T square is proportional to R cube. देखिए, if E be the total energy of a satellite moving around the earth, then its potential energy will be E by 2. देखो, E will be the total energy. Yeah? E be the total energy of the satellite moving around the sun, then its potential energy is 2E होता ना। The kinetic energy of the satellite revolving in an orbit is equal to the half of the magnitude of the total energy. Kinetic energy तो टोटल एनर्जी के मैग्नीट्यूड के बराबर होती है, हाफ थोड़ी ना होती है। दोनों गलत वाला ऑप्शन ही नहीं है क्या? <laughs> ये करेक्ट, वो इनकरेक्ट, ये इनकरेक्ट, वो करेक्ट, बोथ आर इनकरेक्ट। ये रहा ना। एक सवाल ऊपर छूट गया क्या? कोई नहीं छूटा, नहीं छूटा, नहीं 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 नहीं, एकदम सही, एकदम सही, एकदम सही।
एकदम सही भाई, एकदम सही। ये देखो, two satellite of mass m and three m, two satellite of mass m and three m revolves around the earth in a circular orbit of radius r and 3r respectively. The ratio of orbital speed of the satellite is two satellite of mass m and mass का, अ, जो सैटेलाइट की ऑर्बिटल स्पीड होती है वो मास पे कहाँ डिपेंड करती है? ऑर्बिटल स्पीड होता है g m by radius of orbit, मतलब रेडियस आर प्लस एच लिखोगे, मतलब ये total radius of circular path R plus H. तो सैटेलाइट के मासेस से कोई फर्क नहीं पड़ता है। Round the earth in the circular orbit of radius, height नहीं बोला है कि सरफेस से ईच हाइट पे जा रहा है। अगर सरफेस हाइट होता तो यहाँ पे एच की वैल्यू लिखता, ये रेडियस ही दे दिया है आर एंड थ्री आर। यहाँ पे लिखोगे पहले का बटा दूसरे का, पहले का नीचे आएगा आर, ये आएगा थ्री आर, तो root three is to one, root three is to one. Next देखिए, two satellite A and B moves around the earth in the same orbit, moves around the same orbit, the mass of A is twice that of B, then quantity which is same for the two satellite is, एक मिनट, मास क्या है, सेम ऑर्बिट में है, ठीक है, एंड, uh, उसके मासेस अलग है, तो पोटेंशियल एनर्जी मास पर डिपेंड करता है, रेडियस सेम है, काइनेटिक एनर्जी डिपेंड करता है, स्पीड डिपेंड नहीं करता है। Total energy, kinetic energy, potential energy depend करेगा। भाई पोटेंशियल एनर्जी क्या लिखोगे, minus G capital M small M बटा आर, ये सेम है, प्लेनेट अर्थ सेम है, लेकिन, uh, सैटेलाइट तो अलग है। Mass of A is twice of B, speed same होगा, बाकी चीजें सेम नहीं होगी। Two satellite A and B have masses m and two m, two satellite, two satellite have masses m and two m, A in a circular orbit of r, radius r, and B in the circular orbit of radius 2r. The ratio of their kinetic energy, kinetic energy, तो काइनेटिक एनर्जी पहले का आएगा minus G capital M small m बटा रेडियस आर, पहले का आ गया। दूसरे का काइनेटिक एनर्जी आएगा minus G capital M two M बटा ऑर्बिट का रेडियस दिया, हाइट दिया होता, अगर सरफेस से तुमको हाइट दिया होता टू आर, तो रेडियस और ऐड करके अर्थ का रेडियस ऐड करके सर्कुलर पाथ की रेडियस निकालते। चमका ये बात कमेंट करके बताना, बहुत इंपॉर्टेंट है। 90% बच्चे, 99% बच्चे सब कुछ आते हुए यहाँ गलती करते। अगर तुमसे बोलता है कि अर्थ सरफेस से इतने हाइट पे घूम रहा है, तो रेडियस ऑफ सर्कुलर पाथ निकालने के लिए अर्थ की रेडियस और ऐड करते हाइट में। अगर तुम्हें दिया है सर्कुलर ऑर्बिट ऑफ रेडियस, तो ऑर्बिट की रेडियस ये दी हुई है तुम्हें पूरी आर एन टू आर, तो ये हो जाएगा तुम्हारा टू आर. तो G M M by R, G M M by R cut गया, टू से टू कट गया, वन इज टू वन आ रहा है ये तो। नेक्स्ट देखिए, time period of the satellite of the radius of earth is 24 hour. The separation between the earth and the satellite is decreases to 1/4 of the previous value, then new time period is. ये तुम्हारा होमवर्क है, T square is proportional to R cube से होगा। स्लाइड 53, स्लाइड 53, चल भाई चल। The force acting on the planet is inversely proportional to square of the distance from the sun. हाँ, Force acting on the planet is inversely proportional to square of the distance. Force is inversely proportional to square of the distance तो होता ही है gravitational force. Force acting on the planet is inversely proportional to product of the mass. है force acting on the planet is inversely proportional to product of the mass of the planet and sun. नहीं, directly proportional. Centripetal force acting on the planet is directly, अब centripetal तो directly towards the center होगा। The square of the time period revolving planet around the sun is directly proportional to cube of time period. T square of time पर आर क्यूब, सही तो है। तो क्या आ रहा सही? डी और ए, डी और ए, बी और सी कहाँ सही है? डी और ए आएगा। चलिए, the time period of the satellite revolving around the earth in a given orbit is 7 hour. If the radius of the orbit is increases to 3 times, then approximate time period is, time period is r cube होता है, t square is r cube, मतलब t is proportional to r का पावर थ्री बाई टू। क्या कर दिया है? The orbit is increases to 3 times of previous value, 3, 3 का पावर तीन बाई दो, तीन का स्क्वायर हो जाएगा तुम्हारा, तीन का क्यूब हो जाएगा, तीन तीन नौ तीन सत्ताईस, सत्ताईस, सत्ताईस का पावर हाफ, सत्ताईस का पावर हाफ हो जाएगा रूट अंडर ट्वेंटी सेवन, नौ तिया सत्ताईस, three root three, seven hour है। If the orbit of the orbit is increases to three, increases to 3 of its previous value, orbit is increases to 3 times, by 3 times होता तो 4 आर कहते, 2 3 मतलब 3 गुना होता है। उसमें new time period of the approximate पूछा, तो टाइम पीरियड हो जाएगा T by T dash radius, नीचे क्या उधर जाएगा, seven into three root three, सात थ्री इक्कीस into root three, root three होता है वन पॉइंट सेवन वन, इक्कीस को वन पॉइंट सेवन वन से मल्टीप्लाई करो, मतलब तुम्हारे 40 से थोड़ा कम, 36 आएगा, बिल्कुल 36 के आसपास आ रहा है। नेक्स्ट देखिए, the time period of satellite in a circular orbit r is t, period of the another satellite in a circular orbit of radius 9r। तो 9 का पावर थ्री बाई टू, तो 9 का पावर हाफ 3 का क्यूब, 3 का क्यूब 27, 27 गुना हो जाएगा यार, 27 टी, बहुत ईजी है ये तो। पूछते हैं बेटा ऐसे सवाल। Consider the satellite S1 and S2 period of revolution 1 hour and 8 hour respectively, revolving around a planet in a circular orbit. The ratio of angular velocity of the satellite S1 to the angular velocity of satellite S2 is. देखो v बराबर होता है r omega, omega is equal to हो जाएगा v by r। तो ऑर्बिटल वेलोसिटी होता है जी एम बाई आर और 1 अपॉन आर, तो आर ना जाओगे तो आर स्क्वायर आर का cube, omega is equal to होगा रूट अंडर जी एम बटा आर क्यूब, बस ये होगा, ठीक है। Angular velocity of the satellite, ratio of angular velocity of the satellite. अच्छा हमें क्या दिया है, टाइम पीरियड दिया, अच्छा अच्छा अच्छा, तो ओमेगा इज इक्वल टू होता है टू पाई बाई टी, ओमेगा यही होता है टू पाई बाई टी। तो अगर टाइम का रेशियो पता है तो एंगुलर स्पीड का रेशियो वही तो होगा। वैसे two satellite S one and S two with period of revolution इतना, revolving around the planet and circular ratio of angular speed, omega is equal to two pi by T, करने की जरूरत ही नहीं है, omega is equal to two pi by T. तो यहाँ से angular speed inversely proportional to time period. हमें टाइम पीरियड ही दिया है तो एक सर्कुलर पाथ में टू पाई रेडियन ही तो घूमेगा, उल्टा हो जाएगा, वन इज टू एट है तो एट इज टू वन आंसर हो जाएगा। क्या पूर्वक बना है ये। The minimum and maximum distance of the planet revolving on the sun are x1 and x2. The minimum speed of the planet is characteristically v naught. Minimum speed सबसे ज्यादा डिस्टेंस पे होगा, तो मिनिमम स्पीड तेरा v naught है, तो मैक्सिमम डिस्टेंस x2 और मैक्सिमम स्पीड विल बी, तो मैक्सिमम स्पीड कहाँ होगा जहां पे मिनिमम है x1, x1 v1, तो x1 v1 बराबर हो जाएगा v naught x2, तो v1 बराबर हो जाएगा v naught x2 by x1, v naught x2 by x1, square वाला तो होगा नहीं, v naught x2 by x1, v naught x2 by x1 ये आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए, angular momentum of the planet, ये होमवर्क है तुम्हारा, कर यार कुछ तो कर। Slide four fifty nine, slide fifty nine, planet revolving on elliptical orbit has a constant velocity of the revolution. नहीं, वेलोसिटी तो चेंज होगा ना सर्कुलर एलिप्टिकल में। Has the least velocity where it is nearest to the sun, least velocity, come velocity when nearest to the sun, नहीं उल्टा हो गया। It has the areal velocity directly proportional to its velocity, areal velocity constant होता है। Areal velocity is inversely proportional to velocity. To follow a trajectory such that the areal velocity is constant, E होगा। साला सिर्फ E सही है, सब गलत बना दिया, E ओनली है भी, E ओनली देखो है भी। Thank you so much. Gravitation में अब दो चीजें जो मुझे याद आ रही है वो ये याद आ रही है कि <clears throat> जियो स्टेशनरी सैटेलाइट क्या होता है, तो जियो स्टेशनरी सैटेलाइट अर्थ के सरफेस से सिक्स आर डिस्टेंस पे होता है और सेंटर से सेवन आर डिस्टेंस पे होता है, मतलब थर्टी सिक्स थाउजेंड किलोमीटर पे होता है। उसकी डायरेक्शन अर्थ के रोटेशन के डायरेक्शन में होती है। उसकी angular speed time period earth के टाइम पीरियड और एंगुलर स्पीड के बराबर होता है। उसको पार्किंग सैटेलाइट भी कहते हैं। तीन जियो सैटेलाइट लगता है जब वो पूरा अर्थ के एरिया को कवर कर सकता है, है ना। और पोलर सैटेलाइट वो होता है जो पोल के राउंड घूमता है, जिसकी टाइम पीरियड हंड्रेड सेकेंड होती है। थैंक यू सो मच, धन्यवाद।